गुड इवनिंग ऑल चलिए अपन जो है एक <clears throat> टॉपिक सब्जेक्ट को स्टडी करेंगे और वो हमारा सब्जेक्ट है आईटी है ना? जिसको बहुत सरल शब्दों में आप कंप्यूटर और इंटरनेट भी कहते हैं। जो है, जो आपका सिलेबस है mppsc का, अथवा कुछ टॉपिक्स हमारे असिस्टेंट प्रोफेसर का जो एग्जामिनेशंस है फॉरेस्ट में है, उसमें सभी में आता है। तो हम यहाँ पर उन सभी टॉपिक्स को कवर करने के लिए जो है सेशंस में देखेंगे कि हर एक टॉपिक जो है वो आपका क्लियर हो जाए <clears throat> विथ एवरी कॉन्सेप्ट, है ना। तो जैसे अगर अपन फंडामेंटल से बिल्कुल स्टार्ट करें तो हमने देखा है कि अभी जो क्वेश्चंस आपके आ रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में, उसमें जो लेटेस्ट टॉपिक्स हैं, हालांकि वो ट्रेंड्स में हैं, जैसे आपने ऑब्वियसली सुना है e commerce, e governance, cloud computing, robotics, artificial intelligence, machine learning, है ना, इन सबसे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो आपके क्वेश्चंस पेपर में आते हैं और आ रहे हैं। ठीक बात है। पेमेंट सिस्टम्स, है ना। और अगर अपन मेंस के सिलेबस की बात करें तो उसमें हमारा जो बेसिक फंडामेंटल पार्ट जो है कंप्यूटर का वो भी उसमें आता है। प्लस हमारे नेटवर्क्स क्या होते हैं, नेटवर्क्स के टाइप क्या होता है, internet services, some important protocols, तो इस तरीके के क्वेश्चंस अलग-अलग जगहों से बनते हैं। ठीक है, तो आज अपन <clears throat> छोटे से जो फंडामेंटल हमारा जो होता है, जिसकी थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन जानकारी आप सभी को है, अपन यहाँ पर उसको जानने की कोशिश करते हैं। तो बिल्कुल ज़ीरो से, बिल्कुल बेसिक से अगर अपन देखें तो हमारे पास एक छोटी सी डिवाइस होती है, जहाँ से उसी चीज़ से जो है सारे टॉपिक्स आपके जो है वो आ, मतलब ओरिजिन हुए, आप ऐसा भी कह सकते हैं। क्योंकि अगर मैं आपसे कहूँ तो सबसे पहले डिवाइस आई, डिवाइस का नाम हमने कंप्यूटर देखा, कंप्यूटर के बाद फिर नेटवर्क बने, नेटवर्क के बाद इंटरनेट आया, इंटरनेट के बाद आपने उसकी सर्विसेज यूज़ करी, जैसे ई लर्निंग होता है, है ना। अभी आपको कोई टॉपिक समझ नहीं आ रहा है या कुछ आपको स्टडी करना है तो आप बढ़िया यूट्यूब पे जाते हैं, गूगल पे जाते हैं, और न्यूज़ रूम्स हुए, है ना, चैट रूम्स हुए, तो ऐसे करके इंटरनेट की सर्विसेज आपने यूज़ की। उसके बाद फिर हम थोड़ा और एक्सटेंड हुए तो हमने उसी इंटरनेट को एज अ बिजनेस मीडियम भी बना लिया, ई कॉमर्स में हम आए। इसके अलावा फिर ई कॉमर्स के बाद थोड़ा और गवर्नमेंट भी जो है इस क्षेत्र में आगे बढ़ी, सरकारें, उन्होंने ई कॉमर्स के अलावा ई गवर्नेंस पे अपना काम स्टार्ट किया, वहाँ से वो अपनी सर्विसेज प्रोवाइड कर रहे हैं। और ई कॉमर्स और ई गवर्नेंस से जब हम आगे बढ़े तो हमने आज अपने सॉफ्टवेयर्स को या फिर आप कह लीजिए सिस्टम्स को इतना अच्छा बना लिया है कि वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की श्रेणी में आ गए हैं ना। तो इंटेलिजेंटली हमारी मशीन्स, इंटेलिजेंटली हमारे सिस्टम्स भी काम कर रहे हैं और अब वो काम कर रहे हैं वो तो ठीक है थोड़ा और, और हम एक्सटेंड हुए तो फिर हमने देखा कि अब मशीन खुद ऐसी बन गई है कि वो खुद से अपने डिसीजंस भी ले लेती हैं, खुद लर्निंग्स भी कर लेती हैं। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये मैं पढ़ाऊँगा भी, है ना। तो वहाँ तक अपन ने देखा। और मशीन लर्निंग्स के बाद अगर मैं आपसे और छोटा सा डिस्कशन करूँ तो इतने डेवलपमेंट के बाद एक जो ड्रॉबैक हमारे सामने आया वो है <coughs> कि with the help of the internet हमारे क्राइम्स भी बढ़ गए, है ना। तो एक साइबर क्राइम का टॉपिक भी आपको जो है वो कवर करना होता है, ठीक है। टाइप्स ऑफ क्राइम क्या होते हैं और आप उससे कैसे बचें, इस प्रकार के टॉपिक्स हमको डिस्कस करना है, ठीक। यहाँ तक समझ आ रहा है, क्लियर है? तो अगर मैं जर्नी को आपके साथ शेयर करूँ तो मैं आपसे बोलूँगा कि हमने एक कहानी स्टडी की है और यहाँ पर हम एक सर के बारे में जानते हैं। यहाँ से पहला क्वेश्चन, वो बहुत बेसिक क्वेश्चन जो है वो आपका जो बनता है, हालांकि वो आपको पता होगा बट अपन यहाँ पर देखने की कोशिश कर रहे हैं कि जो कंप्यूटर है उसके फादर यानी फादर ऑफ कंप्यूटर जो है वो अपन किसको कहते हैं, तो आप उनको जानते हैं चार्ल्स बेबेज सर के नाम से, ठीक है। इनकी जर्नी जो है वो कुछ इस तरीके से रही कि आ, हम यहाँ पर जब पढ़ते हैं, जब उनकी बायोग्राफी को हम देखते हैं तो आ, वो जो है एक फ़िलासफ़र भी रहे, है ना। उन्होंने इंजीनियरिंग भी की थी, आ, फिर उन्होंने और भी स्टडीज़ करी, फिर उन्होंने कुछ शायद बुक्स भी लिखी, लेकिन उनकी जो छोटी सी जर्नी है रिलेटेड टू this device उसको अपन जानने की कोशिश करते हैं। तो मैंने आपको बोला कि एक्चुअल में एक जगह है जिसको अपन यूके कहते हैं या फिर यूनाइटेड किंगडम के नाम से हम इसको अंडरस्टैंड करते हैं, जो वर्तमान में भी है। और यूनाइटेड किंगडम में ये सर रहते थे। तो छोटे थे, स्कूल में पढ़ रहे थे, कॉलेज में पढ़ रहे थे, और इनके जो फादर थे, ऐसा पढ़ा जाता है कि इनके फादर साहब जो हैं वो क्या थे, बिजनेसमैन थे, राइट। तो अब जो पहले बिजनेसेस चलते थे निश्चित रूप से उसमें जो है आपके अर्निंग्स भी होती है, इन्वेस्टमेंट भी होते हैं, और उसके बाद आपका टोटल जो रेवेन्यू है या आप कह लीजिए प्रॉफिट है वो निकाला जाता है। तो बेसिकली जो ओवरऑल जो चीज़ें थी वो किस पर बेस्ड थी, आपकी कैलकुलेशंस पे, है ना। अब कैलकुलेशंस अगर एक्यूरेटली हो, कैलकुलेशंस अगर अच्छे से हो, तो निश्चित रूप से बहुत ज़्यादा नुकसान या लॉस होने का थोड़ा सा डर नहीं रहता है। लेकिन यदि हमारे कैलकुलेशंस मिस्टेक हो रहे हैं या फिर कैलकुलेशन करने में हमको बहुत अधिक समय लग रहा है, तो इनको ओवरकम करना ज़रूरी है। तो इन्होंने ये देखा कि भाई हमारे यहाँ पर जो है कैलकुलेशंस या फिर आप कह लीजिए कि जो अकाउंट है, जो भी हमारा टर्नओवर है या हमारे इन्वेस्टमेंट है, एक्सपेंडिचर्स है, उनको कैलकुलेट करने के लिए हमारे पास जो टाइम है वो ज़्यादा यूटिलाइज हो रहा है, है ना। जैसे मैं आपसे बोलूँ आप एक काम करिए, अभी कॉपी का यूज़ करेंगे और कॉपी जल्दी जल्दी तो नहीं हो रहा, समझ आ रहा है ना?
कॉपी का यूज़ करेंगे और कॉपी में हम कुछ नंबर्स लिखते हैं। Suppose 79 plus sixty eight plus seventy one plus sixty two plus thirty two, what will be the result? क्या बोला मैंने?
आपने कुछ नंबर्स बोले थे उसको उनको ऐड करने के बाद क्या रिजल्ट आया था?
हाँ, वेरी गुड। तो वो नंबर्स क्या थे? आप यकीन करिए मैंने बोले थे, मुझे भी याद नहीं है ना। तो कहने का मतलब ये है कि जब हम अपनी बात करते हैं तो जैसे मैं आपसे बोलूं कि टू नंबर्स को ऐड कर दीजिए, ten plus ten it will be very easy, twenty will be the answer. लेकिन हमारे पास जब नंबर ऑफ एलिमेंट्स या बहुत सारे नंबर्स होते हैं, उनका कैलकुलेशन करने में आपको थोड़ा समय लगेगा, मुझे भी लगेगा, सबको लगता है <coughs> एज अ ह्यूमन। और मैंने आपसे बोला कि एडिशन तो फिर भी जल्दी हो जाएगा। अगर मैं आपसे कह देता नहीं आप एक काम करिए 68 multiply by 98 multiply by 78 multiply by 71 multiply by 62, तो इनका जो मल्टीप्लिकेशन है अगर हम ट्रिक से भी कर रहे हैं तो भी हमको थोड़ा ना थोड़ा समय तो लगेगा। जबकि आप कैलकुलेटर में जाएं, इन्हीं नंबर्स को लिखने के बाद सिर्फ आपको एंटर करना है और बड़ी स्पीड के साथ आपको इसका आंसर मिल जाता है। समझ में आ रहा है? ठीक बात है। तो मैंने आपको बोला <coughs> कि ये प्रॉब्लम यहाँ पर जा रही थी कि भाई कैलकुलेशन में बहुत ज़्यादा टाइम लग रहा था। दूसरी बात यहाँ पर यह है कि जब हम लोग कैलकुलेशंस करते हैं तो निश्चित रूप से हमको कैलकुलेशंस बहुत अच्छा आता है, लेकिन फिर भी हम अपने आप को 100% एक्यूरेट नहीं मानते। क्यों नहीं मानते? भैया मैं शॉप पे गया और मैंने कहा कि मुझे कोई प्रोडक्ट परचेस करना है और उस प्रोडक्ट की जो प्राइस है वो कितनी है, नाइन पॉइंट फाइव ज़ीरो, नौ रुपये पचास पैसे। तो जो शॉपकीपर सर हैं या जिनके यहाँ से हम अपने प्रोडक्ट को परचेस कर रहे हैं, हम उनको या तो टेन रुपीज़ देंगे या नाइन रुपीज़ देंगे। तो नाइन रुपीज़ में जनरली शॉपकीपर मानेंगे नहीं, क्योंकि उनको फिफ्टी पैसे का लॉस होगा। तो हमें ऐसा लगता है कि फिफ्टी पैसा जो है, फिफ्टी पैसे जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं है, तो हम क्या करते हैं, छोड़ के आ जाते हैं, हाँ ठीक है आप टेन ही रख लो। ऐसा होता है जनरली, क्योंकि पचास पैसे चल नहीं रहे तो मैक्सिमम वो एक ट्रेंड चला था, आपको छोटी सी चॉकलेट दे देंगे फिफ्टी पैसे वाली, वो एक अलग मसला है। लेकिन अल्टीमेटली अगर अपन देखें और उनके पास चॉकलेट भी नहीं है तो एक इंडिविजुअल कैंडिडेट का जो नुकसान हो रहा है वो फिफ्टी पैसे का होता है। हमारे लिए फिफ्टी पैसे हमारे लिए ज़रूरी होते हुए भी हम उसको ऐसा इग्नोर कर देते हैं। अगर सेम कॉन्सेप्ट हम मल्टीप्लाई करें कि भाई फिफ्टी पैसा ईच कैंडिडेट दस लोगों के, अगर आप दस लोग गए और उन्होंने हर दस कैंडिडेट ने ईच ने ज़ीरो पॉइंट फाइव पैसा जो है वो आपको दिया तो कितने हो गए, पाँच रुपये। सौ लोगों गए तो कितने हो गए आपके, फिफ्टी रुपीज़। अब ये हो गई एक स्मॉल शॉप की बात। अगर हमारी ऑर्गेनाइजेशन, हमारी संस्था इतनी बड़ी है जहाँ पर टर्नओवर कुछ लाखों करोड़ों में होता है, तब वो फिफ्टी पैसे ऐड हो हो के बहुत अच्छा अमाउंट बन सकता है। समझ रहे हैं? तो खैर वहाँ पर अपन टाइम इश्यूज देख रहे थे, लेकिन एक इशू ये भी था। तो वो जो सर थे जिनका नाम था फादर ऑफ कंप्यूटर, जिन्हें आपने चार्ल्स बेबेज नाम से अंडरस्टैंड किया है, उनको ये बात समझ आई कि कम से कम जो है हमको एक ऐसी डिवाइस जनरेट करनी चाहिए, हमको एक ऐसी डिवाइस बनानी चाहिए जिससे हम कैलकुलेशन फास्ट कर पाएँ सेकेंड इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक्यूरेसी के साथ कर पाए, ठीक है। तो उन्होंने मेहनत की, उन्होंने हार्डवर्क किया और मैं आपको बताऊँ वो समय था 1822 के आसपास जब उन्होंने एक इंजन बनाया था और बेसिकली उस इंजन को अपन ने क्या बोला हुआ है, that is difference engine. क्या बोला हुआ है? डिफरेंस इंजन, ठीक बात है। That was the first device. और मैं आपको बता दूँ, आ, ये जो डिवाइस बनी थी ये कोई कंप्यूटर नहीं था, that was a simple calculating device. समझ आ रहा है? ठीक बात है। अब भैया ये कहानी यहाँ तक बढ़िया है, उन्होंने डिवाइस बना ली। अब जब उन्होंने डिवाइस बनाई है तब उन्होंने टेन प्लस ट्वेंटी प्लस में आपका फोर्टी प्लस में आपका एट्टी प्लस में आपका सिक्सटी नाइन प्लस में आपका सेवेंटी नाइन, <coughs> जब इस तरीके के एलिमेंट्स या नंबर्स उन्होंने अपने उस कैलकुलेटिंग डिवाइस में इनपुट किए तो बहुत अच्छी स्पीड के साथ उनको आउटपुट या फिर रिजल्ट देखने को मिला। इतनी बात क्लियर है? डन। अब जब आप कुछ अच्छा काम करेंगे तो निश्चित रूप से आप अपने फ्रेंड के पास भी जाते हैं। तो चार्ल्स बेबेज सर अपने फ्रेंड के पास गए और उन्होंने उनको बताया कि भाई मैंने एक अच्छी सी डिवाइस बनाई है, आप उसे चेक कर लो। तो उनके फ्रेंड ने कहा चेक कर लेंगे, अगर सही है तो आप हमें पार्टी दे दीजिएगा, राइट। तो भैया उन्होंने चेक किया। चेक करने के बाद, अब चेक कैसे किया सुनिएगा। तो बेटा उन्होंने जो है टू नंबर्स को ऐड किया और उसका आंसर आ गया आपके पास कितना, ट्वेंटी। टू नंबर्स को मल्टीप्लाई किया तो उनका आंसर आपका कितना हो गया, हंड्रेड। फिर उन्होंने माइनस करके देखा तो ज़ीरो आया और डिवाइड करके देखा तो वन आया। सपोज मैं यही नंबर अगर ले रहा हूँ तो ten mine ten divided by ten answer will be one, तो मेरा रिजल्ट तो आ रहा है, इतना डन। अब क्या होगा, अब, अब फ्रेंड तो फ्रेंड होता है, उसने कहा चलो एक काम करते हैं अपन कुछ इस तरीके से भी डिज़ाइन करके देख लेते हैं, क्या रिजल्ट आएगा, ट्वेंटी वन, है ना। लेकिन वो जो डिवाइस थी डिफरेंस इंजन, उसने आंसर आपको ट्वेंटी ही दिया। उसका रीज़न क्या था, वो जो डिवाइस बनी थी वो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को यानी दशमलव वाली संख्याओं को इग्नोर करके, निग्लेक्ट करके आंसर्स दे रही थी। तो उसने पकड़ लिया उनके फ्रेंड ने, उन्होंने कहा भैया पहले एक काम करो, इस मशीन को सही करके लेके आओ, जिस चीज़ के लिए आपने मशीन बनाई थी वही चीज़ यहाँ पर भी होगी, नुकसान तो फिर भी होना है, समझ रहे हैं। और बातों बातों में <coughs> अब आप बताइए जिसकी चीज़ आपने गलत बोल दी उसको गुस्सा आएगा। तो उन्होंने अपने फ्रेंड से बोला कि देखो भाई ऐसा है, ठीक है हमसे गलती हो गई, फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स को हम कैलकुलेट नहीं कर पा रहे, लेकिन हम ऐसी डिवाइस बनाकर आपको बताएंगे जो कि ऑटोमेटिक काम करेगी। तो और हंसने लगे, क्या मजाक है ये, कैलकुलेटिंग डिवाइस ऑटोमेटिक काम भी करेगी अब। तो उसका भी अपन अभी एनालिसिस करते हैं। यहाँ तक समझ में आया?
फिर उन्होंने 11 इयर्स और मेहनत की, पूरे कंप्लीट 11 साल और मेहनत की। मेहनत करने के बाद एक और कैलकुलेटिंग डिवाइस बनाई हुई है जिसको अपन बोलते हैं एनालिटिकल इंजन, राइट। तो एक और इंजन उन्होंने डेवलप किया था जिसे अपन एनालिटिकल इंजन के नाम से जानते हैं और 1833 में आपका ये बना था। समझ आ रहा है? ये जो 1833 में आपका डिवाइस बना था उसकी पहली विशेषता हम ये अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि जो फ्लोटिंग पॉइंट नंबर्स थे उनका कैलकुलेशन जो है वो उन्होंने स्टार्ट कर दिया था, ठीक है। एडिशनल क्या हुआ? एडिशनल ये हुआ कि जब भी आप एक रिकॉर्ड को सेव करना चाहते हैं तो इस प्रकार की डिवाइस में आप फाइल के फॉर्म में डेटा को क्या करने लगे, सेव भी कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने आपसे कहा फर्स्ट 1822 में डिफरेंस इंजन, 1833 में जो आपकी बनी एनालिटिकल इंजन। और उस बात को मैं यहाँ पर बस लिख लीजिएगा, मैं उस बात को और फिनिश करता हूँ जो उन्होंने मजाक मजाक में कहा था कि मैं ऐसी डिवाइस बनाऊंगा जो कि ऑटोमेटिक काम करेगी। तो आज की डेट में जिस डिवाइस को हम पढ़ रहे हैं, कंप्यूटर को हम पढ़ रहे हैं, कंप्यूटर का एक बिगेस्ट एप्लीकेशन है वो है ऑटोमेशन। तो आज हमारी ऑटोमेशन इंडस्ट्रीज <coughs> उसी स्टेटमेंट पर बेस्ड है। उनका ऑटोमेटिक काम करने का जो मीनिंग था वो ये था कि मैं अपनी मशीन को एक बार इनपुट दूंगा और फिर वो सारा काम ऑटोमेटिक कर देगी। जिसका एग्जाम्पल अपन देखते हैं ऑटोमेशन इंडस्ट्रीज़ के अंदर आपके चिप्स के पैकेट, आपकी चॉकलेट्स या जो भी प्रोडक्ट मार्केट में आता है, आप डिस्कवरी पे देखते हैं एक बड़ी सी मशीन लगी रहती है और वो इक्वल साइज में पीसेस को काटती रहती है। तो वहाँ पे कैसे काम होता होगा, आप गए, आपने सुबह कंप्यूटर ऑन किया, उसको इंस्ट्रक्शन दिया यानी इनपुट दिया कि भाई इतने इतने डायमेंशन में प्रोडक्ट कटना चाहिए, और फिर मशीन्स को आप ऑन कर देते हैं। फिर वो शाम तक जब तक आप मशीन बंद नहीं करेंगे तब तक वो काम उसका रेगुलर बेसिस पे चलता रहता है। तो तीन बातें आप यहाँ से समझें। जिस डिवाइस जो कि ओरिजिन है आपके सारे टॉपिक का, उसे हम कंप्यूटर के नाम से जानते हैं। कंप्यूटर का ओरिजिन हमारे सर ने किया था, नाम था चार्ल्स बेबेज। एक इंजन बनाया था, एक कैलकुलेटिंग डिवाइस बनाई थी, that is difference engine. इसके अलावा उन्होंने 11 साल और मेहनत करी, 1833 में एक और इंजन बना, that is analytical engine. और आफ्टर that हमको ये मिला कि आज हमारी मशीन जो है ऑटोमेशन इंडस्ट्रीज में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। इतना समझ में आया? सिर्फ ये दो नाम लिख लीजिए, ये वाला और ये वाला। First one is difference engine, second one is analytical engine.
चलिए, तो मैंने आपसे बोला कि भाई <clears throat> इस तरीके से हम ये अंडरस्टैंड कर पाए <coughs> कि कैसे जो हमारी डिवाइसेस हैं, अ, कैसे और किस तरीके से हमारी जो कंप्यूटिंग डिवाइस है वो आपकी काम कर रही थी। ठीक बात है, ठीक है ना। चलिए, अब हम यहाँ पर जो हमने पढ़ा उस डिवाइस के बारे में, उसके बारे में हमारी जो डेफिनेशन होती है जो बुक में हमको दिया जाता है वो कुछ इस तरीके से है कि आपका जो ये जो डिवाइस है जिसे आप कंप्यूटर कह रहे हैं वो एक ऐसी डिवाइस है जिसे आप इलेक्ट्रॉनिक मशीन कहते हैं। देखिए, मैंने बहुत सारे लोगों से इन क्वेश्चंस को पूछा और शायद जब मुझसे पूछा गया होगा तब मेरा भी आंसर सेम हुआ होगा और आपका भी आंसर सेम रहेगा कि इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स हमारे पास क्या होती हैं। मतलब हो सकता है आपको पता हो, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूँ, इलेक्ट्रॉनिक मशीन्स के बारे में हमारा जनरली आंसर्स होता है कि भाई ऐसी मशीन्स जो कि इलेक्ट्रिसिटी से चल रही हैं उनको अपन इलेक्ट्रॉनिक मशीन कहते हैं, राइट। तो <coughs> मैं आपको बताऊँ कि हमारा जो फ़ैन होता है वो हमारा इलेक्ट्रिकल डिवाइस होता है, लेकिन वो भी इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, है ना। जबकि आप अपने घरों में जो वॉशिंग मशीन्स आती हैं उनके जो कार्टून्स आते हैं उस पर आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा रहता है इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस, है ना। तो मैं बस एक छोटा सा एग्जांपल आपको बता रहा हूँ। जैसे आपके पास मोबाइल फ़ोन होता है, उस मोबाइल फ़ोन की एक स्पेशलिटी होती है। जैसे आपका जो फ़ोन है, अभी अपन उससे बहुत सारे एग्जाम्पल्स लेने वाले हैं। मोबाइल फ़ोन की एक स्पेशलिटी होती है, वो स्पेशलिटी ये है कि वो छोटा सा फ़ोन होते हुए भी आपके डिसीजंस ले सकता है। अब वो डिसीजंस क्या हैं? फॉर एग्जांपल, अगर मैं आपसे बोलूं कि भाई अपन एक काम करते हैं, फर्स्ट एग्जांपल हमारे पास ये है कि आपने अपने फ़ोन में पासवर्ड अप्लाई करके रखा है, राइट, और मैं आपका वो फ़ोन ले लेता हूँ और मैं फिर पासवर्ड एंटर करने की कोशिश करता हूँ। अगर मुझे पासवर्ड सही पता होगा तो तो मैं उसको एक्सेस कर पाऊँगा, नहीं तो मेरा फ़ोन मुझसे कहेगा कि इनवैलिड पासवर्ड है। इसका मतलब फ़ोन के पास इतनी दिमाग तो है, इतना जो है कैपेबिलिटी तो है कि वो अंडरस्टैंड कर पाता है कि भाई जो पासवर्ड अभी एंटर किया गया है वो मैच नहीं कर रहा है जो पासवर्ड सेट है। समझ में आ गया। दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, फ़ोन के अलावा एक हमारे घरों में <coughs> प्रेस करने के लिए, आयरन करने के लिए आजकल जो आयरन आते हैं उन्हें अपन इलेक्ट्रिक आयरन के नाम से जानते हैं या इलेक्ट्रॉनिक प्रेस कहते हैं। तो वहाँ से मैंने ये आइडेंटिफाई किया कि इलेक्ट्रॉनिक प्रेस और जो पुराना प्रीवियस हमारे पास आता था उसमें क्या डिफरेंस होता है।
पहले जो आता था वो ज़्यादा हीटेड हो गया तो आपको प्लग निकालना पड़ता है और फिर आप प्लग को वापस लगाते हैं अगर वो ठंडा हो जाता है। लेकिन इलेक्ट्रॉनिक आयरन क्या करता है, ज़्यादा हीटेड होता है तो ऑटोमेटिकली एक हल्का सा साउंड आता है और वो बंद हो जाता है, हीट होना, है ना। और जैसे ही वो ऐसा होता है कि भाई अब इसमें थोड़ा सा पॉसिबल नहीं है प्रेस करना, तो ऑटोमेटिकली वो एक्टिव हो जाता है। आप ऐसा भी कह सकते हैं, समझ आ रहा है। तो वहाँ पर जो है उसको अपन मेजरली, आप अगर शॉप पे भी जाते हैं तो वो आपसे कहते हैं आपको इलेक्ट्रॉनिक आयरन चाहिए क्या। तो मैं आपसे सिंपल ये कहना चाह रहा हूँ कि हमारा जो कंप्यूटर है निश्चित रूप से वो इलेक्ट्रिसिटी से चलता है, लेकिन वो एक ऐसा सिस्टम है, एक ऐसी डिवाइस है, एक ऐसी मशीन है जो कि on the basis of the logic काम कर सकती है, इसीलिए अपन उसको क्या कहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक मशीन या डिवाइस कहते हैं। समझ में आया? ठीक बात है, आगे चलें। तो पहला स्टेटमेंट आता है computer as an electronic device, जो क्या करता है, आपके यूज़र से जो है वो इनपुट लेता है। यूज़र से इनपुट लेता है, खुद से कोई इनपुट नहीं लेगा। तो मैंने आपसे कहा यूज़र से इनपुट लेने वाला है, और यूज़र से इनपुट लेने के बाद अभी अपन पढ़ेंगे एक डायग्राम के माध्यम से, उसमें एक सीपीयू होता है, जिस सीपीयू की हेल्प से वो क्या करता है, जो इनपुट मिला है उसके अकॉर्डिंगली वो प्रोसेस करेगा, और प्रोसेस करने के बाद आपको एक रिजल्ट आउटपुट जनरेट करके देता। ये उसकी डेफिनेशन है जो हमको बुक्स में मिली है और बचपन में पढ़ी थी। समझ में आया क्या कह रहा है? Computer is an electronic device और machine which can take user from, which can take input from the user and after processing it will generate output. ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ और है, <clears throat> अगर आप <coughs> इनपुट ले रहे हैं तो इनपुट के टाइम पर, अब सपोज आपने बोला सर मुझे तो बस एडिशन ही कराना है, तो आपने फोर इनपुट्स दिए, राइट। अच्छा, जैसे मैं आपको बताऊं, हमने बोला चलो एडिशन ही कराते हैं अपन, अपन जो है क्या करते हैं, एडिशन ही करा लेते हैं या मल्टीप्लिकेशन करा लेते हैं। कोई भी दो नंबर बोलिए,
Twenty seven.
27 और 38। अब देखिए, अगर आपने मुझे सेकंड नंबर दिया है, मैं दो तरीके से लिख सकता हूँ, आप शायद ज़्यादा भी, मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, है ना, और अगर मेरी इच्छा हुई तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, ठीक बात है। लेकिन जब मैं रिजल्ट निकालूंगा तो आउटपुट हम दोनों का सेम ही होने वाला है, है ना। तो मैं आपसे कह रहा था, जब भी आप किसी कंप्यूटर को या डिवाइस को इनपुट देते हैं तो इनपुट देते टाइम जो भी डेटा एंटर किया जाता है उसे अपन जो है वो क्या कहते हैं, डेटा ही कहते हैं। क्या कहते हैं? डेटा कहते हैं, राइट। और जब हमको फाइनल आउटपुट मिलता है तो फाइनल आउटपुट हमारा डेटा नहीं होता है, वो हमारी इंफॉर्मेशन होती है।
तो मैंने आपसे बोला ये इंपॉर्टेंट बात है, इंफॉर्मेशन होती है, और आपसे प्री में क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि डेटा क्या होता है, तो डेटा का जो आउटपुट रिजल्ट होता है वो हमारे पास होता है रॉ फैक्ट्स, है ना। तो डेटा जो है उसको कहा जाता है आपका रॉ फैक्ट, और जो इन्फॉर्मेशन होती है वो आपको रिजल्ट के रूप में दिखाई देती है। तो जो रिजल्ट होता है, जो आउटपुट होता है, वो बेसिकली क्या होता है, इन्फॉर्मेशन होती है। इतना समझ में आया? इसमें एक लास्ट बात और बची है इस डेफिनेशन में, वो बात ये है <coughs> कि जो हमारा कंप्यूटर है वो बेसिकली क्या करता है, मशीन लेवल लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है, या फिर आप मशीन लैंग्वेज कह लीजिए। और मशीन लैंग्वेज का मतलब होता है ज़ीरो और वन, और यहाँ पर बाइनरी नंबर्स में वो काम करता है, ठीक है। तो ये आप इसको बना लीजिए, ये हो गई डेफिनेशन ऑफ कंप्यूटर, और ये इसमें ज़ीरो वन पे ये काम करता है। जी बोलिए। ये raw facts, R A W F A C T S, raw facts. Clear है इतना बेटा? ऑनलाइन में जितने स्टूडेंट्स कनेक्टेड हैं सभी को समझ में आया? Is it clear? चलिए हो गया।
चलिए तो अब अपन नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं <coughs> जहाँ पर हमको ये सिखाया जाता है, चलो भाई ठीक है कि जो हमारा कंप्यूटर है या जो डिवाइस है वो आ, ये हमारी उसकी डेफिनेशन रही। अब यहाँ पर हमारा कंप्यूटर हमसे पूछ रहा है कि आपको ये भी पढ़ाना पड़ेगा कि हमारे पास कौन-कौन से एलिमेंट्स जो हैं वो होते हैं। तो मैंने आपसे बोला कि अगर मैं बात करूँ किसकी, एलिमेंट्स की, ठीक है। तो कई बार आपने ऐसा सुना होगा <clears throat> या ऐसा देखा होगा जब कभी भी आप नेट कैफ़े पे जाते हैं अथवा आपके स्कूल कॉलेजेस में होता है या फिर आपके ऑफिसेज में होता है, जब आप किसी कंप्यूटर विशेष की बात कर रहे होते हैं तो वहाँ पर कंप्यूटर वर्ड यूज़ ना करके क्या बोला जाता है कि आप इस वाले सिस्टम पर बैठ जाइए, है ना। तो कंप्यूटर का एक नाम और होता है सिस्टम। तो मैंने आपसे बोला कि हम अगर अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें कि what is the meaning of system and हम कंप्यूटर को सिस्टम क्यों कह रहे हैं, तो यहाँ पर अपन अंडरस्टैंड कर पाते हैं कि सिस्टम का मीनिंग क्या होता है। सिस्टम का मतलब होता है एक ऐसा मशीन जिसमें कलेक्शन होता है, कलेक्शन होता है या फिर सेट होता है, कलेक्शन ऑफ वेरियस एलिमेंट्स होता है, है ना। कलेक्शन ऑफ वेरियस एलिमेंट्स होता है, ये डेफिनेशन होती है सिस्टम की। और हमारा जो कंप्यूटर होता है वो बहुत सारे एलिमेंट्स का कलेक्शन होता है। इनपुट डिवाइसेस होती हैं, आउटपुट डिवाइसेस होती हैं, मेमोरीज होती है, मॉनिटर होता है, सीपीयू होता है, प्रोसेसर होता है, इसीलिए हम उसको सिस्टम भी कह देते हैं। खैर ये हमारे बाद में काम आएगा। अभी मैं आपको मेजर एलिमेंट्स की बात करूं और एलिमेंट्स के साथ साथ इसको कंपोनेंट्स भी कहा जाता है। तो हमने बचपन में पढ़ा हुआ है और हमने सुना भी हुआ है कि एक होता है हमारे पास हार्डवेयर और एक हमारे पास जो होता है उसको हम क्या कहते हैं, सॉफ्टवेयर के नाम से जानते हैं, है ना। तो ये मेजरली टू कंपोनेंट्स होते हैं। आप चाहे मोबाइल की बात कर लें अथवा आप कंप्यूटर्स की बात कर लें। <coughs> अगर मैं आप लोगों से अभी पूछूंगा, मैं आपसे कहूंगा कि मुझे आप एक बार बत, एक बात बता दीजिए, मेरी रिक्वेस्ट है आपसे, और वो रिक्वेस्ट ये है कि आप मुझे सिर्फ ये बता दीजिए कि आपके पास कौन-कौन से फ़ोन है। तो आप में से कोई मुझे बताएगा कि सर हमारे पास एप्पल है, कोई हमें बताएगा कि सैमसंग है, कोई बताएगा कि जो है वो और भी जो कंपनीज़ के होते हैं वो सारे कम, कम मोबाइल्स आप मुझे बताएंगे। लेकिन एप्पल को छोड़कर अगर मैं आपसे पूछूं, जिनके पास एप्पल है उन लोगों को छोड़कर मैं आपको बताऊं कि अदर जो कंपनीज़ के आपके पास मोबाइल फ़ोन है वो मोबाइल फ़ोन एक सॉफ्टवेयर को सपोर्ट करते हैं, उसे अपन एंड्रॉयड के नाम से जानते हैं। तो आइदर आप ये भी कह सकते हो मेरे पास एंड्रॉयड फ़ोन है, आइदर आप ये भी कह सकते हो कि मेरे पास इस कंपनी का फ़ोन है। तो अगर आपके पास वीवो का फ़ोन है, मान लीजिए अगर आपके पास वीवो का मोबाइल फ़ोन है, तो ये जो वीवो है वो बेसिकली आपके मोबाइल का कौन सा कंपोनेंट है, हार्डवेयर पार्ट है, राइट। और अगर आप बोलें सर एक्चुअल में मेरे पास मोबाइल का का है, तो आप बोलेंगे एंड्रॉयड उसमें सपोर्ट करता है, तो एंड्रॉयड बेसिकली आपके मोबाइल का कौन सा पार्ट होता है, सॉफ्टवेयर पार्ट होता है। समझ आ रहा है? तो सिस्टम की बात कर रहे हैं अपन, मोबाइल की बात कर रहे हैं अपन, कंप्यूटर की बात कर रहे हैं अपन, लैपटॉप की बात अपन अगर करें तो दोनों केसेस में हार्डवेयर सॉफ्टवेयर दोनों रिक्वायर्ड हैं। ठीक बात है, एक दूसरे के ऊपर डिपेंडेंट है। हार्डवेयर होगा तो सॉफ्टवेयर चलेगा और सॉफ्टवेयर होगा तो फिर हार्डवेयर के होने का अस्तित्व है। अगर आपके फ़ोन में एंड्रॉयड ना हो <coughs> या आपके एप्पल फ़ोन में उसका जो ऑपरेटिंग सिस्टम वर्जन ना हो तो आपका वो मैक्सिमम जो आपका 15, 20, 50, 60,000 के जो फ़ोन है वो दो रुपये में भी नहीं बिकेंगे। बस सही है ना। तो कहने का मतलब ये है कि कंप्यूटर में भी हार्डवेयर यानी आपका सीपीयू, मॉनिटर, कीबोर्ड ये सब होना ज़रूरी है। उससे के साथ साथ उसमें जो विंडोज़ है, लाइनक्स है, ये होना भी उतना ही ज़रूरी होता है। समझ में आ रहा है? ठीक। तो मैंने आपको बोला हार्डवेयर कंपोनेंट के बारे में हमने स्टडी किया है कि सर हमारे सिस्टम के, हमारे कंप्यूटर के, हमारे सिस्टम के वो सभी कंपोनेंट जो कि हम फिजिकली देख सकते हैं, टच कर सकते हैं अथवा उनको काउंट कर सकते हैं या फिर उनको एक पोजीशन से सेकंड पोजीशन पर डिस्प्लेस कर सकते हैं, उसे हम जो है hardware component of the system कहते हैं। ठीक बात है। अब आते हैं सॉफ्टवेयर पे। तो सॉफ्टवेयर के बारे में जो है हमारी बचपन की जो डेफिनेशन है या नॉर्मल जो डेफिनेशन है जो हम पढ़ रहे होते हैं, तो हम ये कहते हैं कि सॉफ्टवेयर हमारे पास वो कंपोनेंट होते हैं जिनको हम टच नहीं कर सकते लेकिन हम उन पर काम करते हैं। जैसे व्हाट्सएप, यूट्यूब, इंस्टाग्राम, ये सब हमारे सॉफ्टवेयर्स में आते हैं। समझ में आ रहा है? ठीक है। लेकिन हम यहाँ पर उस डेफिनेशन की बात करेंगे जो आपको अभी पढ़नी है। मैंने आपको बोला कि सॉफ्टवेयर आपसे क्या कहता है। सॉफ्टवेयर आपसे कहता है कि एक इंपॉर्टेंट बात आपके पास है, that is collection of program. तो सॉफ्टवेयर की जो छोटी डेफिनेशन है वो होती है कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम। और अगर हम बात करें यहाँ पर प्रोग्राम की, तो प्रोग्राम अपने बारे में कह रहा होता है कि मेरी डेफिनेशन ये है कि कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शंस होता है, या फिर मैं सरल भाषा में लिखूं तो कलेक्शन ऑफ रूल्स होते हैं। क्या होते हैं? कलेक्शन ऑफ रूल्स होते हैं। तो सॉफ्टवेयर की डेफिनेशन हमको इसलिए पढ़नी है क्योंकि यहाँ से बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। तो सॉफ्टवेयर जो है वो कहता है software is a collection of program where individual program is a collection of rules या फिर कलेक्शन ऑफ इंस्ट्रक्शंस। समझ में आ रहा है? और अगर मैं आपको इसमें कुछ एग्जाम्पल्स बताने की कोशिश करूँगा तो मैं आपसे कहूँगा कि निश्चित रूप से आपने एम एस वर्ड का नाम सुना है, आपने एम एस एक्सेल का नाम सुना है, आपने पावर पॉइंट का नाम सुना है, लेकिन अगर आपने ये नहीं सुने हैं और कभी आपको मौका नहीं मिला, आपके किसी काम का नहीं था तो आपने सीखा भी नहीं, तो एक ऐसी चीज़ ज़रूर आपने सीखी है जिसको आप व्हाट्सएप के नाम से जानते हैं। और एक कॉमन एग्जाम्पल है जो मैं मल्टीपल टाइम्स देता भी हूँ। अगर मैं आपसे बोलूँ कि भाई हमारे पास एक व्हाट्सएप है, तो व्हाट्सएप क्या है, सॉफ्टवेयर है कि हार्डवेयर है?
ऑब्वियसली बच्चा बच्चा बता देगा कि सर ये सॉफ्टवेयर ही है, राइट। अगर मैं आपसे बोलूं कि सॉफ्टवेयर में हमारे पास टोटल ओवरऑल प्रैक्टिकली जो आपने परफॉर्म किया है, तीन सेक्शंस होते हैं। फर्स्ट सेक्शन होता है जिसको अपन क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, चैट कहते हैं। सेकंड सेक्शन होता है जो अपडेट हो चुका है, लेकिन अपन इसको क्या लिख रहे हैं अभी, स्टेटस ही लिख लेते हैं, ठीक है। और थर्ड सेक्शन आपके पास क्या होता है, कॉल होता है <coughs> जो कि अपन पढ़ रहे होते हैं, ठीक है। अब देखिएगा चैट क्या करता है। जैसे मान लीजिए मैं आपसे बोलूं कि चैट अपने पास कुछ रूल्स को रखता है। कैसे? चैट सबसे पहले आपसे कहता है कि अगर आपको किसी भी व्यक्ति विशेष से बात करना है तो सबसे पहली आपकी जिम्मेदारी है, या फिर पहला व्हाट्सएप का रूल है, चैट का रूल है कि आप उस व्यक्ति विशेष का क्या लेकर आइए, नंबर। अगर आपके पास नंबर नहीं है, अगर आपके पास मेरा नंबर नहीं है तो आप मुझे व्हाट्सएप से मैसेज नहीं कर सकते। समझ आ रहा है? अब फॉर एग्जाम्पल आपने बोला सर आपका नंबर दे दीजिए, और मैंने आपको नंबर में उल्टी गिनती बता दी, मतलब nine eight seven six five four three two one zero, ten digit हो गए। तो अगर मैंने आपको एक ऐसा नंबर दिया है जिसमें कि मैं व्हाट्सएप पे रजिस्टर्ड ही नहीं हूँ, तो व्हाट्सएप सेकंड बात क्या कह रहा है कि नहीं नहीं नहीं, नंबर लाना ज़रूरी है, लेकिन वो नंबर लाना ज़रूरी है जो व्हाट्सएप पर रजिस्टर्ड हो, तब मैसेज कर पाएंगे। क्लियर हो रहा है? तीसरा रूल वो ये कह रहा है कि भाई अगर आपको किसी भी कैंडिडेट विशेष को, व्यक्ति विशेष को फोटो, इमेज, वीडियो, ऑडियो भेजना है, पहली शर्त है कि वो ऑडियो, वीडियो, इमेज आपका गैलरी में अवेलेबल होना चाहिए, तो ही शेयर होगा। तो मैंने कहा भाई थर्ड रूल हो गया। फोर्थ रूल ये कह रहा है कि अगर आपको एक साथ पंद्रह, बीस, पच्चीस, तीस लोगों को मैसेज करना है तब आप ग्रुप बनाएंगे, तब हो सकता है। तो रूल नंबर क्या होगा आपका, फोर हो गया। तो टोटल ओवरऑल आप देखिए, मैं आपको और भी रूल्स काउंट करवा सकता हूँ। फिलहाल अपन यहाँ पे देख रहे हैं कि चैट नाम का जो हमारा सेक्शन है, उस सेक्शन में भी हमको इन रूल्स को फॉलो करना पड़ रहा है। डन। सेकंड आते हैं स्टेटस पे। हमने कहा भाई आपके रूल बता दीजिए, तो उन्होंने कहा पहला रूल तो ये है कि थर्टी सेकेंड से ज़्यादा का वीडियो हम अपलोड नहीं करने देंगे, सीधी बात है। दूसरा ये, चलिए वो तो उसकी शर्त हो गई, अपन दूसरा भी काउंट कर सकते हैं कि सर हमारे पास केवल वही स्टेटस में हम अपलोड कर सकते हैं, वही वीडियो, वही ऑडियो, वही इमेज हम स्टेटस पर अपलोड कर सकते हैं जो आपकी गैलरी में अवेलेबल होगा। ठीक बात है, तो गैलरी रिक्वायर्ड है। दूसरी बात करते हैं, यहाँ पे गैलरी से मतलब मेरा ये है कि मेमोरी में होना चाहिए, है ना। फिर अपन बात करते हैं भाई अगर सर मेरी इच्छा है कि मैं आप में से किसी को भी अपना स्टेटस नहीं दिखाना चाहता, तो उसने कहा पहले सेटिंग में जाओ, वहाँ पे हाइड ऑप्शन को यूज़ करोगे आप। हमने कहा ठीक है भाई। थर्ड उसने कहा अगर मान लीजिए मैंने उससे पूछा कि भाई मुझे ये भी देखना है, मेरा स्टेटस अपलोड हुआ था, मुझे ये देखना है कितने लोगों ने देखा, तो उसने कहा वो जो छोटी सी नीचे से बटन आती है, बटन कह लीजिए, सिंबल कह लीजिए, उस पर क्लिक करेंगे तो ही दिखेगा, नहीं तो नहीं दिखेगा। तो मुझे मतलब मजबूरी है मेरी कि मुझे उस सिंबल पे क्लिक करना पड़ता है, तब जाके एक लिस्ट खुलती है। समझ आ रहा है? <coughs> तो यहाँ पर स्टेटस के रूल हो गए। अपन कॉल के रूल भी कर सकते हैं। सर ये वाला सिंबल होगा तो ऑडियो कॉल होगा, ऐसा कुछ सिंबल पे करेंगे तो वीडियो कॉल होगा। क्लियर अगर आपको कॉल करनी है तो ऊपर थ्री बटन्स दिए, वहाँ जाके आपको करना पड़ेगा। तो हर एक सेक्शन के अपने रूल्स होते हैं, हर सॉफ्टवेयर में है, हर सॉफ्टवेयर में। तो मैंने आपसे बोला अपन इसको उल्टा पढ़ते हैं। ये है collection of rule. Collection of rule से क्या बना? चैट, इसको हम बोलते हैं प्रोग्राम। कलेक्शन ऑफ रूल से बना स्टेटस, इसको भी बोलते हैं हम प्रोग्राम। कलेक्शन ऑफ रूल से बना कॉल, इसको भी बोलते हैं प्रोग्राम। तो प्रोग्राम हो गया वन, प्रोग्राम हो गया टू, प्रोग्राम हो गया थ्री। उल्टा करते हैं, कलेक्शन ऑफ रूल से बनता है प्रोग्राम, और जहां पर प्रोग्राम्स का कलेक्शन हो जाए वो कहलाता है सॉफ्टवेयर। तो कलेक्शन ऑफ रूल से बने थे आपके प्रोग्राम, और प्रोग्राम्स के कलेक्शन से आपका बना था सॉफ्टवेयर। तो that is the WhatsApp, right. तो इतना बना लीजिए आप, कितना बनाएंगे, एक ये वाला और सिर्फ इसकी डेफिनेशन। जी, किसके बाद? देखिए इसमें ये हमारे पास है हार्डवेयर। हार्डवेयर में टच, काउंट और डिस्प्लेस। टच, काउंट और डिस्प्लेस, टच, काउंट और डिस्प्लेस। और सॉफ्टवेयर में आपकी डेफिनेशन है कलेक्शन ऑफ प्रोग्राम्स, और प्रोग्राम्स की जो डेफिनेशन है वो है कलेक्शन ऑफ रूल्स, जो कि बस इतना ही है। बना लिए सभी ने?
चलिए तो अपन आगे चलते हैं। देखिए हार्डवेयर में आपको क्या-क्या पढ़ना है, आपको इनपुट डिवाइसेस पढ़ना है और आउटपुट डिवाइसेस, ठीक है। अपन एक एक चार्ट बनाएंगे और फिनिश कर लेंगे। सॉफ्टवेयर्स में आपको <coughs> टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर्स पढ़ना है, जिनको अपन अभी देखने की कोशिश करते हैं। तो मैंने आपको बोला जनरली जो है अपन सॉफ्टवेयर्स को देख लेते हैं भाई। तो नेक्स्ट जो फंडामेंटल टॉपिक है जिसमें हमारे क्वेश्चंस बनते हैं वो आते हैं हमारे पास टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर। और टाइप्स ऑफ सॉफ्टवेयर में अपन देखने की कोशिश करते हैं तो हमारे पास <clears throat> जनरली दो टाइप के सॉफ्टवेयर्स होते हैं। Only there are two types of softwares, लेकिन कॉम्पिटिटिव जो एग्जामिनेशंस होते हैं उसमें चार टाइप के सॉफ्टवेयर्स आपसे पूछे जाते हैं। तो फर्स्ट टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर जो हमारा कहलाता है उसे हम कहते हैं system software. Second type of software जो हमारे पास होते हैं उन्हें हम कहते हैं application software. Third type of software जो हमारे पास होते हैं जिन्हें अपन कहते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। और थर्ड टाइप के बाद फोर्थ टाइप जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, तो कुछ अभी लेटेस्ट आपके सॉफ्टवेयर चल रहे होते हैं। हालांकि लेटेस्ट तो क्या बहुत दिनों से चल रहे हैं, लेकिन अपन उनको कैटेगरीज में रखते हैं अदर टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर। तो ये हमारी फोर कैटेगरीज होती हैं। और अगर हम ब्रॉडली क्लासीफाई करें कि नहीं नहीं फोर टाइप्स नहीं, ब्रॉडली अगर आप क्लासीफाई करते हैं तो दो टाइप के एप्लीकेशन सॉरी सॉफ्टवेयर्स आपके होते हैं, that are the system software and application software. ठीक है, आपके पास फ़ोन है अभी? आपके पास कौन सा फ़ोन है?
Yes real
Realme है। उसको ओपन करेंगे, उसमें एंड्रॉयड नाम का सॉफ्टवेयर कहाँ है दिखाइए।
sir Android तो खुद है।
Android तो ऑपरेटिंग सिस्टम है ना।
ऑपरेटिंग सिस्टम है तो दिखेगा नहीं, ठीक,
Yes operating system sir
दिख जाएगा अबाउट में जाके वर्जन दिखने देखने को मिलेगा।
वर्जन दिखेगा, बट हमको ऐसे नहीं दिखता है जैसे व्हाट्सअप दिख जाता है, इंस्टाग्राम दिख जाता है, है ना।
version
ठीक है, सेकंड है, लिंक चली गई। सेकंड है कि बस मैं आपसे बस यही पूछना चाह रहा था, और निश्चित रूप से हमारे पास ये जो कैटेगरी है ये बहुत स्पेशल टाइप की कैटेगरी होती है। स्पेशल तो ये भी है, बट ये हमारी स्पेशल टाइप की कैटेगरी होती है जो हमसे कह रही है कि सर हमारे पास जो है ऐसे डेफिनेशन बुक्स में ये बोली जा रही है, ऐसे सॉफ्टवेयर जो सिस्टम के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं, ऐसे सॉफ्टवेयर जो सिस्टम के लिए डिज़ाइन किए जाते हैं, software that are design for the system only. इसको अपन थोड़ा और मॉडिफाई कर सकते हैं। मैं आपसे ये कह रहा हूँ ऐसे सॉफ्टवेयर जिनके बिना सिस्टम काम नहीं करेगा, ऐसे सॉफ्टवेयर जिनके बिना सिस्टम फंक्शन परफॉर्म नहीं करेगा, ऐसे सॉफ्टवेयर जिनकी एब्सेंस में आपका कंप्यूटर या सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर सकेगा, ऐसे सभी सॉफ्टवेयर्स आपके सिस्टम सॉफ्टवेयर्स की कैटेगरी में आते हैं। समझ आ रहा है? नहीं आया? आ गया? ठीक, ठीक बात है। तो सर फिर इनमें क्या डिफरेंस है? तो मैंने आपसे कहा, <clears throat> मैं इसको बड़े, हाँ, और इसमें मैं आपसे कह रहा था कि हमारे पास जो सेकंड कैटेगरी है इसको हम वापस से नॉर्मलाइज करें और एप्लीकेशन का जो मीनिंग है वो अंडरस्टैंड करते हैं। तो ये वो सॉफ्टवेयर हैं, मैं इनको बड़े इजी गोइंग तरीके से कहता हूँ कि आप एलिजिबल हैं, आप नॉर्मल तरीके से, अगर आप नॉर्मल यूज़र हैं, हम भी नॉर्मल यूज़र हैं, तो हम लोग जब नॉर्मल यूज़र हैं तो हमारा एक ही टास्क है कि हम अपने फ़ोन को ख़रीद के लाए हैं तो हम उसमें मैक्सिमम सॉफ्टवेयर्स का यूज़ करते हैं। हालांकि बाद में नहीं करते हैं, फिर आप अनइंस्टॉल भी कर देते हैं, लिमिटेड हो जाता है। लेकिन जैसे आपका इंस्टाग्राम है, व्हाट्सएप है, फेसबुक है, आपका टेलीग्राम है, आपका और भी जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स होते हैं, आप लोग को गेम खेलने का शौक होता है, आप गेम्स डाउनलोड करते हैं। लेकिन मैंने ऐसा देखा है, आपने बढ़िया इंस्टॉल किया, आपको गुस्सा आ गई या अब आपको नहीं खेलना है गेम तो आपने उसको अनइंस्टॉल कर दिया, आप कर सकते हैं। तो मैं आपको बस ये कह रहा हूँ कि एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की सीरीज़ में, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर की श्रेणी में वो सॉफ्टवेयर्स काउंट होते हैं जो कि यूज़र अपनी ज़रूरत के हिसाब से डाउनलोड करके रखता है। समझ आ रहा है? अगर आपके पास कंप्यूटर है, <coughs> आपको, आप जैसे कॉमर्स बैकग्राउंड से नहीं है अथवा आप सी ए सी एस की प्रिपरेशन नहीं कर रहे हैं, तो फिर आप टैली सॉफ्टवेयर को अपने कंप्यूटर में डाउनलोड नहीं करेंगे। और अगर आप उसी बैकग्राउंड से हैं, फाइनेंशियल अकाउंटिंग आप लोग करते हैं, तो आप अपने कंप्यूटर में टैली को डाउनलोड करके रख सकते हैं, रखते हैं निश्चित रूप से। तो ज़रूरत के हिसाब से जब यूज़र आपके सॉफ्टवेयर्स को डाउनलोड करता है, या आप कह लीजिए ज़रूरत के, ये ये वो सॉफ्टवेयर है जो रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग सिस्टम में डिज़ाइन किए जाते हैं या इंस्टॉल किए जाते हैं, तो इस प्रकार के सिस्टम्स को आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। और इनमें एक छोटा एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो जो आपका व्हाट्सअप है वो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एक एग्जाम्पल है, क्योंकि अभी कुछ समय पहले, बहुत टाइम हो गया वैसे, लेकिन कुछ समय पहले शायद एक दिन ऐसा भी हुआ था कि व्हाट्सअप आपका चल नहीं रहा था क्योंकि मेटा का डेटा कुछ क्रैश या जो भी था। तो हमने इमीडिएटली, अब थोड़ी देर तो हम परेशान रहे कि भाई व्हाट्सअप नहीं चल रहा, हो सकता है हमारी नेटवर्क ही नहीं चल रहा हो, लेकिन जब हमको पता चला कि यूट्यूब की सर्विस भी नहीं चल रही, व्हाट्सअप की सर्विस भी नहीं चल रही, तो आप यकीन करिए लोग टेलीग्राम पर स्विच होकर मैसेज कर रहे थे जिनको करने थे, समझ रहे हैं?
तो हमने तुरंत छोड़ दिया था। तो ये क्या था, ये एप्लीकेशंस हैं। लेकिन सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या होते हैं, ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनके बिना आपके सिस्टम्स काम नहीं कर सकते, जिसका फर्स्ट एग्जाम्पल आपका होता है ऑपरेटिंग सिस्टम। और ऑपरेटिंग सिस्टम का एग्जाम्पल आपने देखा है, एक आपके पास एंड्रॉयड है, सेकंड आपके पास विंडोज़ है, देन उसके बाद आपके पास लाइनक्स भी होता है, यूनिक्स भी होता है। ऐसे बहुत सारे ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं <coughs> जिनके बिना आपका सिस्टम काम नहीं करता। मेरी बात समझ रहे हैं? तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या ऑपरेटिंग सिस्टम सिस्टम सॉफ्टवेयर की कैटेगरी में आना चाहिए? निश्चित रूप से, क्योंकि उसके बिना आपका सिस्टम चलने वाला नहीं है। ठीक बात है। इसमें हमारे पास एक और एग्जाम्पल आता है और यहाँ से क्वेश्चन बनता है, और वो हमारे पास होता है सिस्टम सॉफ्टवेयर में सेकंड वाला, जिसको अपन क्या बोलते हैं, कंपाइलर कहते हैं। सेकंड वाला जो टॉपिक होता है या फिर सेकंड वाला जो सॉफ्टवेयर होता है कंपाइलर, वो भी मेरे मोबाइल में मुझे दिखाई नहीं देता है। It's, it's like a driver जो आपके मोबाइल में अथवा आपके कंप्यूटर में सेव होता है, स्टोर होता है, ऑलरेडी इनबिल्ट होता है, हम उसको अनइंस्टॉल नहीं करते हैं। अच्छा, इसको तो अनइंस्टॉल, ये तो दिख ही नहीं रहा, तो अनइंस्टॉल कहाँ से करेंगे? जनरली आपको बहुत स्पेसिफिकेशन चेक करने पड़ेंगे तब ये समझ में आएगा। लेकिन आपके मोबाइल में आने वाला इनबिल्ट कैलकुलेटर भी जनरली आपसे अनइंस्टॉल नहीं होता, समझ रहे हैं ना, है ना? होता तो है वो, लेकिन जनरली हम नहीं कर पाते हैं। तो मैंने कहा भाई अब कंपाइलर क्या होता है, तो ध्यान से सुनिएगा, इसके बारे में प्रश्न बनता है, ऊपर वाले के बारे में भी प्रश्न बनता है, दोनों में क्या क्वेश्चंस बनते हैं हम उसको डिस्कस करते हैं। पहले हम कंपाइलर के बारे में बात करें। अभी मैंने आपको बोला, एक हमने यहाँ पर बॉक्स बनाया था और मैंने आपसे कहा था कि जो कंप्यूटर है वो किस पे काम कर रहा है, ज़ीरो और वन पे, है ना, और इसको अपन मशीन लैंग्वेज भी कहते हैं। तो कंपाइलर, जैसे मान लीजिए मैंने आपको बोला कि आपने किसी को क्या भेजा, हाय, है ना। ये जो हाय है ये with the help of the message, with the help of the Telegram, with the help of the WhatsApp या वो what ever जो भी आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कर रहे हैं, यूज़ कर रहे हैं, उससे जा रहा है। अब जब ये जाता है तो ये तो हो गया ओरिजिन रेफरेंस पॉइंट हो गया, या फिर आप इसको सेंडर कह लीजिए। अब ये किसी के व्हाट्सएप पर जाकर क्या हो जाएगा, रिलीज होगा, that is high, है ना। लेकिन मसला ये है कि इस हाई का मीनिंग आपके कंप्यूटर को या मोबाइल के प्रोसेसर को नहीं पता कि इसका क्या मतलब है। तो पहले यहाँ पर फिर हम इनको बुलाते हैं, इनको बुलाते हैं, इनसे कहते हैं भैया जो प्रोसेसर है ना उसको समझाओ कि ये इसका क्या मतलब होता है। तो पहले इस हाई को, ये कंपाइलर पहले इस हाई को किसमें कन्वर्ट करता है, किस फॉर्म में कन्वर्ट करता है, ज़ीरो वन के फॉर्म। तब फिर आपके कंप्यूटर के प्रोसेसर को समझ में आता है, अच्छा ये कहना चाह रहे हैं, ठीक है। फिर बेटा फिर से, फिर इसका उल्टा काम भी होता है, फिर कंपाइलर क्या करता है, प्रोसेस हो गया, फिर से इसको वापस किसमें कन्वर्ट करेगा, हाई में, और तब जाके आपको स्क्रीन पे दिख रहा होता है कि ये हमने क्या लिखा है, हाई लिखा है। समझ में आया? तो जो आपने हाई लिखा जो आपने हाई लिखा, हेलो लिखा, कुछ भी लिखा, उसको काउंट किया जाता है हाई लेवल लैंग्वेज में। और जो आपने ज़ीरो वन लिखा है उसको काउंट किया जाता है मशीन लेवल लैंग्वेज में। तो आपसे <coughs> प्रश्न बनता है हाई लेवल लैंग्वेज से मशीन लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट करने के लिए आप किसका यूज़ करते हैं, तो वो होता है कंपाइलर। और सीधा पूछा जाता है व्हाट इज़ कंपाइलर, तो कंपाइलर के बारे में तीन स्टेटमेंट आपके बनते हैं। पहला, कंपाइलर एक कन्वर्टर है जो हाई लेवल लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलता है। दूसरा, कंपाइलर एक सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है। समझ में आया? तो कंपाइलर के दो क्वेश्चंस आपके बनते हैं। पहला तो ये कन्वर्टर है, दूसरी बात कि ये जो है वो सिस्टम सॉफ्टवेयर की सीरीज में काउंट किया जाता है। तो ये हो गया, समझ में आया? अगर आप चाहें तो एक लाइन लिख लेंगे, पहले ये बना लीजिए, इसका हमको बड़ा सा चार्ट बनाना है, सिर्फ आप स्टार बना के कहीं लिख लीजिए, compiler is a converter, compiler is a converter, compiler is a converter और software, compiler is a converter और software which converts high level language into machine level language, which converts high level language into machine level language, high level language into machine level language. Is it clear to all? It is done. <coughs> Sorry. अब मैंने आपसे बोला <clears throat> कि हमारे पास वो जो है उसको अपन क्या कह रहे थे कि भाई चलिए, तो मैं आपसे कह रहा था कि हमारे पास सॉफ्टवेयर्स थे। <clears throat> इसमें <clears throat> सिस्टम सॉफ्टवेयर में पहला जो हमने आपको एग्जाम्पल बताया that is operating system.
अच्छा, ऑपरेटिंग सिस्टम में आपने जैसे लिखा हमारा लाइनक्स पेपर में पूछा जाता है और विंडोज़ हमसे एग्ज़ाम में पूछा जाता है और एंड्रॉयड हमसे एग्जाम्पल में पूछा जाता, पूछा जा सकता है, क्योंकि लाइनक्स तो पूछा जाता है। तो अब यहाँ पर ये हमको समझ में आया, ठीक है। अब बेसिकली एंड्रॉयड जो है, सॉरी एंड्रॉयड बोल रहा हूँ, ऑपरेटिंग सिस्टम जो है उसका पहला क्वेश्चन आपका बनता ही है, कंफर्म्ड है। क्वेश्चन ये बनता है कि ऑपरेटिंग सिस्टम किस प्रकार के सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, तो आपको आंसर लगाना पड़ता है सिस्टम सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, ठीक बात है। ऑपरेटिंग सिस्टम जनरली इसकी जो डेफिनेशन है उससे भी कभी-कभी क्वेश्चन बन जाता है, और इसकी डेफिनेशन में सिर्फ एक वर्ड यूज़ होता है जिसको अपन कहते हैं इंटरफेस। क्या कहते हैं? इंटरफेस। <clears throat> तो ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में कहा जाता है कि ये जो है बेसिकली आपका इंटरफेस के रूप में काम करता है, और ऑपरेटिंग सिस्टम जब इंटरफेस के रूप में काम करता है तो इंटरफेस का मतलब होता है मिडिलवेयर किस किस के बीच में, तो हम हैं यूज़र और दूसरा होता है सिस्टम। क्योंकि अपन कंप्यूटर पढ़ रहे हैं तो हम लिखेंगे कंप्यूटर, इन दोनों के बीच में जो है वो आपका क्या करता है, इंटरफेस का काम करता है। तो डेफिनेशन सिर्फ इतनी सी है, ऑपरेटिंग सिस्टम कंप्यूटर और यूज़र के बीच में इंटरफेस का काम करता है, ठीक बात है। Is it clear? चलिए, तो ये हो गया हमारे पास इंटरफेस जो है। सेकंड अगर मैं आपसे बात करूं तो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया है, इसको अपन क्या कहते हैं, कंपाइलर, ठीक है, इसको हम कहते हैं कंपाइलर। <clears throat> एक हमारे पास आता है जिसे अपन कहते हैं असेंबलर, ये भी एग्जाम्पल है इसका, और मैं आपको बताऊं ये इम्पोर्टेंट भी है निश्चित रूप से, जिसको अपन असेंबलर कह रहे हैं। आप में से कोई ऐसा जिसको समझ में नहीं आ रहा हो?
असेंबलर, ठीक है। तो सर मैडम मैं आपको बताऊँ, असेंबलर जो है <clears throat> उसकी जो डेफिनेशन है वो पेपर में पूछी जाती है। तो अपन उसकी डेफिनेशन को एग्जाम्पल से अंडरस्टैंड करते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने आपको अभी कंपाइलर के बारे में बताया और मैंने आपसे कहा कि <clears throat> अगर हमारे पास हमारे मोबाइल में हेलो लिखा है तो पहले ये मशीन लेवल लैंग्वेज में बदला जाएगा with the help of the compiler, ठीक है। लेकिन आपके कंप्यूटर में, आपके मोबाइल में <coughs> पहले से कुछ वर्ड फिक्स होते हैं, पहले से कुछ वर्ड डिज़ाइन होते हैं जिनका स्पेशल स्पेसिफिक मीनिंग होता है। जैसे मैं आपको बोल रहा था कि जैसे आप एक्सेल की बात करते हैं, आप में से सभी लोग एक्सेल से थोड़े बहुत परिचित हैं। एक्सेल में हम आपको बता रहे थे कि एक फंक्शन होता है, अगर आपने एक्सेल नहीं भी पढ़ा कभी, कभी आपको मतलब आपका यूज़ का नहीं था इसलिए आपने नहीं पढ़ा, तो मैंने आपको बोला कि ऐसे कुछ एक फंक्शन होता है जिसे अपन सम फंक्शन के नाम से जानते हैं। तो सम फंक्शन का जो टास्क है, सम फंक्शन का जो काम है, सम फंक्शन का जो कार्य है, वो है नंबर्स को ऐड करना, और ये इसका रिजल्ट आएगा ट्वेंटी। समझ आ रहा है? दूसरा मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं अपने मन से लिख रहा हूँ ए डबल डी और उसमें लिख रहा हूँ टेन कॉमा टेन और ये हमारे पास एंटर है। इसका आंसर क्या आएगा? मैंने ऐड ही लिखा है, ट्वेंटी आएगा, है ना। अगर मान लीजिए मैं सम की जगह कुछ ऐसे लिखता हूँ that is summation, और समेशन में मैं यहाँ पर टेन कॉमा टेन लिखता हूँ। अगर मान लीजिए एक और मैं लिखता हूँ that is addition, पूरा एडिशन बड़े अच्छे से एडिशन, और उसमें भी मैं लिखता हूँ टेन कॉमा टेन और एंटर करता हूँ, तो इसके आंसर्स भी क्या आएंगे? <clears throat> Twenties आने चाहिए। लेकिन मैं आपको बताऊँ एक्सेल में ना तो ये चलता है, एक्सेल में ना तो ये चलता है और एक्सेल में ना ये चलता है, जबकि चारों वर्ड्स के मीनिंग यही है कि वो नंबर्स को ऐड करेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये गलत हो गए, नहीं नहीं नहीं, जिस जिन्होंने भी एक्सेल बनाया उन्होंने एडिशन परफॉर्म करने के लिए इस फंक्शन को डिज़ाइन किया है, बात खत्म हो गई, है ना। अगर आप इन फंक्शंस को यूज़ करेंगे जबकि आपका इंटेंशन भी सही है, आपके मीनिंग्स भी सही हैं, ऐड मतलब भी जोड़ना होता है, समेशन मतलब भी एडिशन होता है, एडिशन मतलब भी एडिशन होता है, लेकिन ये नहीं चल रहा है। क्यों? क्योंकि उस पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर में एक ही फंक्शन है इस काम के लिए, उसका नाम है सम। और जैसे ही आप सम फंक्शन चलाते हो <clears throat> कंपाइलर को समझ नहीं नहीं, आपके प्रोसेसर को समझ आ जाता है कि भाई इसको जोड़ना है अपन को, इसको जोड़ना ही है, समझ रहे हैं ना? तो मैंने आपको बोला कि जब आपका कंप्यूटर सम मतलब इंग्लिश लिखी है, हाई लेवल लैंग्वेज है, तो जब सम को जब वो समझता ही नहीं तो प्रोसेस कैसे करता है? तो मैंने आपसे बोला जो आप लिखते हैं उसको कन्वर्ट करने के लिए आपने एक सर को बुलाया था, नाम था कंपाइलर। जो वर्ड ऑलरेडी एग्जिस्ट हैं उनके मीनिंग को प्रोसेसर समझाने के लिए आपने नए सॉफ्टवेयर को बुलाया, उसका नाम क्या है? असेंबलर। तो असेंबलर क्या करता है, जो भी आपके न्यूमोनिक कोड होते हैं, ये जो वर्ड आप देख रहे होते हैं ये सब क्या कहलाते हैं? न्यूमोनिक कोड कहलाते हैं, क्योंकि पहले से डिजाइन, राइट। तो इन न्यूमोनिक कोड को वापस से मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलने का काम जो करता है वो कौन करता है? असेंबलर। एक स्टेटमेंट ये है, असेंबलर का जो टास्क है वो क्या है? न्यूमोनिक कोड को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलना। तो न्यूमोनिक कोड क्या होते हैं? जो पहले से एग्जिस्ट करते हैं, it's like English as right. तो इनको कन्वर्ट करता है मशीन में। अब आप गेम खेल रहे हैं, गेम में आता है new game, exit, resume, setting. आपने देखा होगा आप न्यू गेम पे क्लिक करते हैं तो गेम नया ही खुलता है बाय डिफॉल्ट। तो इसका मतलब ये है कि उसकी डेफिनेशन पहले से उसमें डिजाइन की गई है कि जब भी हमारा यूजर इस ऑप्शन पे क्लिक करेगा तो गेम न्यू ओपन हो जाएगा। और ये कौन समझा रहा है आपका? प्रोसेसर को। समझ आ रहा है? तो पहला स्टेटमेंट है असेंबलर क्या करता है? न्यूमोनिक कोड को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलता है। पेपर में क्वेश्चन क्या आता है? पेपर में आता है असेंबलर का काम क्या है? तो आप कहते हैं असेंबलर का काम है असेंबली लैंग्वेज को, कौन सी लैंग्वेज को? असेंबली लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलता है। अब प्रश्न आता है असेंबली लैंग्वेज क्या है? इसका आंसर ये है, ऐसी लैंग्वेज जिसमें न्यूमोनिक कोड लिखे जाते हैं वो लैंग्वेज क्या कहलाती है, है ना? न्यूमोनिक कोड जो होते हैं वो किसमें लिखे जाते हैं? असेंबली लैंग्वेज में। अब आप चाहे उसको ऐसे बोल लीजिए कि न्यूमोनिक कोड को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलना है तो भी असेंबलर, और असेंबली लैंग्वेज को मशीन लेवल लैंग्वेज में बदलना है तो भी असेंबलर, दोनों सेम है। समझ आ रहा है? इसको लिख लीजिएगा आपके शब्दों में, असेंबली लैंग्वेज को अपन मशीन लेवल लैंग्वेज में बदल रहे हैं, और ये भी आपका सिस्टम सॉफ्टवेयर है। अगर ये नहीं होगा तो आपके सिस्टम में जो कीवर्ड्स हैं उनको कन्वर्ट करने का काम बेचारा कौन करेगा? तो this also considered as a system software in our soft in our system.
ठीक है, इतना डन। इसमें
सर और ये फंक्शन का नाम क्या था? न्यूमोनिक्स।
न्यूमोनिक फंक्शन का नहीं, ये जो वर्ड है ना, इसका ये मतलब ये जो वर्ड लिखा है इसको न्यूमोनिक कोड कहते हैं।
न्यूमोनिक ओके। हाँ एक्चुअली बेसिकली ये तो फंक्शन ही होते हैं तो।
ये तो जैसे अब ये तो एक्सेल की बात हो गई है ना, जैसे आप वर्ड में जाते हैं तो अब वर्ड में जो, हालांकि वो सब कुछ फंक्शन ही है, वर्ड में भी, एक्सेल में भी, पावर पॉइंट में, एवरीथिंग जो भी आप टास्क परफॉर्म कर रहे हैं they considered as a function, क्योंकि उनकी डेफिनेशन पहले से फिक्स होती है। आगे चलें, इसके नीचे दो नाम और लिख लीजिए। एक है आपका <clears throat> लिंकर, लिस्ट में अगला लिंकर और लोडर, लिंकर प्लस लोडर और एक इंटरप्रेटर। तो आप मुझे कल के सेशन में बताएंगे लिंकर, लोडर और इंटरप्रेटर, ठीक है। और ये सभी सिस्टम सॉफ्टवेयर्स के एग्जाम्पल हैं। तो इस लिंकर अलग है, लोडर अलग है और इंटरप्रेटर अलग है।
सर ये अलग अलग है लिंकर लोडर।
चलिए, तो अब हमारे पास ऐसे सॉफ्टवेयर्स का डिस्क्रिप्शन है जो सॉफ्टवेयर्स कुछ ऐसे होते हैं जिनको भाई हम ज़रूरत के हिसाब से डाउनलोड कर लेते हैं, है ना। और मैंने आपसे कहा कि उसके बड़े ही सरल एग्जाम्पल्स होते हैं और उसमें आपको कुछ एग्जाम्पल्स देखने को मिलेंगे। जैसे पहला एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं जिसमें अपन पढ़ते हैं वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर, जिसका एग्जाम्पल होता है एम एस वर्ड। एक होता है आपका स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर, स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर, और स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल आप, एग्जाम्पल आप देख सकते हैं, that is M S Excel. Third होता है जिनको अपन कहते हैं प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर, और प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर का मतलब होता है power point presentation, right, power point. तो इस तरीके से हमारे पास होता है पावर पॉइंट। Then after हम डिस्कस करते हैं तो हमारे पास एक और सॉफ्टवेयर होता है जिसे अपन डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम कहते हैं या D B M S software कहते हैं, और इसका एग्जाम्पल होता है आपका एम एस एक्सेस, राइट। उसके बाद फिर इसके एग्जाम्पल्स की लिस्ट में आप देख सकते हैं तो आपके पास कम्युनिकेशन सॉफ्टवेयर्स होते हैं। कम्युनिकेशन सॉफ्टवेयर का मतलब होता है वो सॉफ्टवेयर जिनसे आप बात कर सकते हैं, तो व्हाट्सअप, टेलीग्राम आदि। फिर आपके पास होते हैं गेमिंग सॉफ्टवेयर, तो आप इनकी हेल्प से क्या कर रहे हैं, गेम्स खेल रहे हैं। फिर आपके पास होते हैं एडिटिंग सॉफ्टवेयर्स, तो आप ऑडियो के एडिटिंग, वीडियो के एडिटिंग, उनको मर्ज करना, इमेज की एडिटिंग आप कर सकते हैं। और पेमेंट सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं, फ़ोनपे, पेटीएम।
Word processing software, spreadsheet software, presentation software, DBMS और जी। एप्लीकेशन का फर्स्ट नंबर में आपका लिखा है word processing software. Word processing software जिसका एग्जाम्पल है, एग्जाम्पल है एम एस वर्ड। सेकंड आता है स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जो कि एग्जाम्पल है उसमें आपका एम एस एक्सेल। ठीक है। <clears throat> Then उसके बाद अपन अंडरस्टैंड करने की कोशिश कर रहे हैं कि नेक्स्ट जो आता है, एक सेकेंड रुकिएगा प्लीज़। हेलो, मैं पापा जी एमपी नगर में, बोलिए। मैं ले आऊँगा, मैं ले आऊँगा। तो मैं आपसे ये कह रहा था कि <clears throat> यहाँ पर जो है हमारे पास ऐसे बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं भाई जिनको हम एप्लीकेशन में काउंट करते हैं। हालांकि ये हमारे जैसे वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है, जनरली इसका एग्जाम्पल एम एस वर्ड होता है। <clears throat> वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर ऐसे सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनमें आप अपने डॉक्यूमेंट्स प्रिपेयर कर सकते हैं, आप सीवीज़ बना सकते हैं, आप नोट्स बना सकते हैं, जो आपको पीडीएफ्स के फॉर्म में मिलते हैं वो सब यहाँ पर डिज़ाइन हो जाते हैं। हालांकि पीडीएफ भी वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर होता है, उसमें एडिटिंग ऑप्शन अपडेट तो हुई है बट कर नहीं पाते हैं अपन। स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जो होता है उसमें अपन एक एग्जांपल देखते हैं एम एस एक्सेल का, है ना। अपन को अभी कुछ इसके जो इम्पोर्टेंट शॉर्टकट्स होते हैं वो भी देखेंगे। तो स्प्रेडशीट सॉफ्टवेयर जैसे आपको शीट्स बनानी है, अटेंडेंस शीट है, सैलरी शीट्स हैं, है ना, और इस तरीके की शीट्स अपन बनाते हैं। प्रेजेंटेशन, आपको पता है लोग प्रेजेंटेशन के दरमियान पीपीटीज़ के माध्यम से अपने कंटेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, है ना। प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर में एक पेपर प्रश्न में आता है, इसके अलावा इस प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर का पेपर में प्रश्न नहीं आता है, स्पेशली जो आपके पीएससीज के, असिस्टेंट प्रोफेसर्स के, फॉरेस्ट रेंजर्स के जो एग्जाम्स होते हैं उनमें नहीं आता है। बट एक क्वेश्चन ज़रूर आता है कि अगर आप पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन को प्ले करना चाहते हैं तो शॉर्टकट की क्या होती है, तो that is F five, है ना। इसके अलावा इसके क्वेश्चंस सिर्फ आपके पटवारी एग्जाम में या फिर आप जो आ, ट्रे, ट्रेनिंग ऑफिसर्स होते हैं आईटीआई कॉलेजेस में, उनमें ये क्वेश्चंस बनते हैं। Then important है आपके पास डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, है ना। तो डीबीएमएस का फुल फॉर्म होता है डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम। ये भी हम ज़रूरत के अकॉर्डिंगली डाउनलोड कर लेते हैं। अब इसमें अपन डेटाबेस का मतलब समझते हैं क्या होता है। तो डेटाबेस का मतलब ये होता है कि एक ऐसी, एक ऐसा सॉफ्टवेयर जिसमें आप बल्क में डेटा स्टोर कर रहे हैं, है ना। और वो डेटा हमारा कैसे स्टोर होना चाहिए, देखिए आपने वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर में एग्जांपल देखा एम एस वर्ड का, उसमें आप जनरली क्या करते हैं, आपके पास एक पेज होता है और आप उस पेज में क्या करते हैं, अपने डॉक्यूमेंट को सीवी वगैरह बनाते हैं। एक्सेल शीट कैसे बनती है, एक्सेल शीट कुछ इस तरीके से टेबल फॉर्म में डिज़ाइन हो जाती है और आप बढ़िया शीट में अपना जो है बढ़िया तरीके से काम कर रहे होते हैं। तो ये हमारी शीट होती है टेबुलर फॉर्म। प्रेजेंटेशन में आप प्रेजेंटेशन देते हैं। डीबीएमएस में, डेटाबेस में, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में जो डेटा स्टोर होता है उसे हम इंटीग्रेटेड डेटा कहते हैं। इंटीग्रेटेड डेटा का मतलब सिंपल सा ये होता है, जैसे आप आजकल फ्लिपकार्ट देख रहे हैं, अमेज़ॉन देख रहे हैं, ये भी अपने कस्टमर्स का, यूज़र्स का डेटा स्टोर करके रखते हैं। और वो डेटा जो है वो किस तरीके से स्टोर होता है मैं आपको बताऊं, वो बिल्कुल रिलेवेंट होता है। जैसे किस तरीके से रिलेवेंसी होती है, आपने हेडिंग डाली हुई है भाई, हेडिंग आपने क्या डाली है कि आप यहाँ पर एम्प्लॉय नेम या स्कॉलर नंबर ले लीजिए, उनका आईडी ले लीजिए, उनका नेम ले लीजिए, उनका एड्रेस ले लीजिए, उनका फ़ोन नंबर ले लीजिए, उनका पिन कोड ले लीजिए। अब आप देखिएगा, अगर हमने लिखा ज़ीरो वन और यहाँ पर अगर मैं कोई व्यक्ति लिख रहा हूँ ए बी सी, I D है ज़ीरो ज़ीरो वन, जिसकी I D zero zero one है उसी का नाम होगा, उन्हीं का एड्रेस होगा, उन्हीं का फ़ोन नंबर होगा, उन्हीं का पिन कोड होगा। तो ये जो डेटा है वो पूरी रो में क्या होता है, रिलेवेंट होता है। तो डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम में हम इस तरीके के डेटा को स्टोर करके उसके ऊपर ऑपरेशंस को परफॉर्म करने के जो चीज़ें हैं वो इम्प्लीमेंट करते हैं। आपके मोबाइल में भी डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम सपोर्ट होता है। कैसे होता है, अगर मैं आपसे बोलूँ आपका मोबाइल फ़ोन है उसमें आप कॉन्टैक्ट नंबर सेव करते हैं। अगर आपने कभी ऐसा कॉन्टैक्ट नंबर सेव किया है जैसे कि आप किसी कैंडिडेट का नाम है सरिता, है ना, तो आपने उनका नंबर सेव किया है। फिर आप मेरा नंबर सेव करें, मेरा नाम है आशीष, तो आप मेरा नंबर सेव करें। तो अब आप ये पाएंगे कि जब आप मेरा नंबर सेव कर रहे हैं और उसके बाद आप कॉन्टैक्ट लिस्ट में सर्च करेंगे तो सरिता से पहले आपको मेरा नाम मिलेगा, क्योंकि मेरा अल्फ़ाबेटिकली ऑर्डर में ए से आता है, है ना। जबकि सरिता का नंबर आपने छः महीने पहले भी सेव किया होगा तो अल्फ़ाबेटिकली वो नीचे ही रहेगा। तो ये अपने आप कंप्यूटर सॉरी अपने आप मोबाइल मैनेज कर रहा है। तो उसके पास जो डेटा है उसी डेटा में वो ऑपरेशंस लगाते रहता है, जैसे डिलीट ऑपरेशन, अपडेट ऑपरेशन, है ना। तो वो सब अपन फर्दर सेशंस में डिस्कस करेंगे। ये बात समझ में आई?
एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर ज़रूरत के अकॉर्डिंग, रिक्वायरमेंट के according, M S Word, Excel, PowerPoint, D B M S, right. फिर आता है कम्युनिकेशन। तो कम्युनिकेशन मतलब ऐसे सॉफ्टवेयर जहाँ पर आप बात करने के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो नाउअडेज अपन ईमेल का इस्तेमाल कर सकते हैं, अब नहीं करते हैं, व्हाट्सअप यूज़ कर रहे हैं, टेलीग्राम यूज़ कर रहे हैं, इंस्टाग्राम कर रहे हैं, फेसबुक कर रहे हैं, they are all consider as a communication software, right. Then उसके बाद गेम खेलने के लिए जो सॉफ्टवेयर्स आप यूज़ कर रहे हैं, देन उसके बाद एडिटिंग के लिए, इमेज एडिटिंग के लिए, वीडियो एडिटिंग के लिए, ऑडियो एडिटिंग के लिए आप जिस तरीके से सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करते हैं, ये सभी हमारे किस में कंसीडर होते हैं, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स में कंसीडर होते हैं। समझ में आया? ठीक है सर, लिख लिए सभी ने। नेक्स्ट अपन चलते हैं, थर्ड दिख रहा है यूटिलिटी। यूटिलिटी में और एप्लीकेशंस में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, उनको भी आप ज़रूरत के हिसाब से ही डाउनलोड करते हैं, बट कुछ स्पेशलाइज्ड हैं, लाइक उनके फंक्शंस थोड़े से स्पेशल है, इसीलिए अपन उनको यूटिलिटी में रख लेते हैं। मैं आपको बताऊं, मुझे अगर आप बुक में इंटरनेट पे सर्च करते हैं, इंटरनेट से ज़्यादा बेहतर ऑप्शन बुक होता है, तो बुक में जब आप सर्च करते हैं तो यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स में आपको पहला एग्जाम्पल मिलता है जिसे अपन क्या बोलते हैं, टैली बोलते हैं, ठीक है ना। लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि टैली भी एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर में आना चाहिए, क्योंकि ज़रूरत के हिसाब से आप उसको डाउनलोड करते हैं। इसको यूटिलिटी में क्यों रखा गया है, क्योंकि जब आप टैली की बात कर रहे हैं तो उसके दो वर्जन्स आते हैं, एक स्टूडेंट वर्जन आता है और एक कॉरपोरेट वर्जन आता है। तो वो जो कॉरपोरेट वाला होता है उसके लिए आपको क्या लेना पड़ता है, लाइसेंस लेना पड़ता है, है ना। तो लाइसेंस आप कब लेंगे, जब आप खुद की संस्था चला रहे हो, है ना, आपको टर्नओवर आपका बड़ा हो, जो भी आप कह लीजिए, इसलिए शायद उसको रखते होंगे, शायद नहीं, उसको उसी में कंसिडर करते हैं अगर आप स्टडी करते हैं। देन उसके बाद <clears throat> नेक्स्ट आता है, कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं जिनको आप एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर्स कहते हैं, ठीक है। तो एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर्स जो है वो कहते हैं अपन उनको। तो सबसे पहले हमको ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि what is the meaning of encryption. बड़ी सरल विधि होती है और बहुत नॉर्मल सा टॉपिक है। जैसे एनक्रिप्शन की आप बात करें, हमने यहाँ, जी बोलिए, जैसे मैंने आपसे बोला कि हम यहाँ पर क्या लिख रहे हैं, यहाँ पर हम ए बी सी लिखते हैं या अपन किसी का नाम लिख लेते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैंने आपसे कहने की कोशिश की कि भाई हमारे पास किसी व्यक्ति विशेष का नाम है जिनका नाम हमारे पास कुछ इस तरीके है, इनको हम अमित बोल रहे हैं, ठीक है। अब ये जो अमित है, आप में से हर बच्चा पढ़ पा रहा है, मुझे भी पढ़ना आता है, क्यों? क्योंकि हमने इंग्लिश पढ़ी हुई है तो हमको ये स्पेलिंग पता चलती है कि भाई ये अमित लिखा है। लेकिन अगर मैं आपसे कहूँ कि <clears throat> मैं इसी अमित को कन्वर्ट कर देता हूँ, अब वो मेरी इच्छा है, जैसे मैं, मुझे चाइनीज़ तो नहीं आती बट मैंने कुछ ऐसा देखा हुआ है कि वो लोग कुछ ऐसा लिखते हैं हुए हैं, अब उनके सिंबल भी याद नहीं है, ऐसे कुछ होता है। तो मैं आपसे पूछूँ इसको बिना लिखे, अभी तो मैं आपसे कह रहा हूँ कि मैंने अमित को ही इस लैंग्वेज में कन्वर्ट किया है, ठीक है ना। और मैं आपसे कह रहा हूँ अगर मैंने अमित को इस लैंग्वेज में कन्वर्ट किया है तो डेफिनेटली इस लैंग्वेज को अगर मैं इसमें कन्वर्ट करूँगा तो वापस मुझे क्या मिलने वाला है, अमित मिलने वाला है। तो जब हमारा इंटरनेट जो है वो अच्छी, मतलब आप कह लीजिए कि बहुत ज़्यादा यूज़ हो रहा है, तब हम अभी नेटवर्क पढ़ेंगे तो उसमें हम देखेंगे एक सेंडर होता है, एक हमारे पास रिसीवर होता है। सेंडर और रिसीवर के बीच में बढ़िया एक बात होता है और उससे आपका डेटा जो है वो ट्रेवल होता है। तो पहले क्या होता था, डेटा जो है वो बीच में से हैकर सर आते हैं, बढ़िया से डेटा को हैक कर लेते हैं, है ना। तो पहले क्योंकि हमारा डेटा रीडेबल फॉर्मेट में होता था, जैसा आप भेज रहे हैं वैसा चला जाता है। मैक्सिमम क्या होता था, मैक्सिमम ये ज़ीरो वन में कन्वर्ट हो जाता था। अब जब मुझे कोडिंग आती है, जब मुझे मशीन लैंग्वेज समझ में आती है, तो मुझे उसको कन्वर्ट करने में कोई देर नहीं लगने वाली, क्योंकि मैं सारा का सारा डिजिटल डेटा यानी ज़ीरो वन का डेटा कंप्यूटर में फिल करूँगा, वो मुझे रीडेबल फॉर्मेट में बदल देगा। <coughs> तो मैंने टेक्निक अपनाई, वो टेक्निक ये है कि मैं अमित में जो पहला कैरेक्टर है उसको किसी रैंडम कैरेक्टर से बदल देता हूँ, एम को किसी रैंडम कैरेक्टर से बदल देता हूँ, आई को किसी रैंडम कैरेक्टर से बदल देता हूँ, टी को किसी रैंडम कैरेक्टर से बदल देता हूँ। ये मेरी टेक्निक कहलाती है एनक्रिप्शन, जिसमें मैं क्या करता हूँ, जिसमें मैं अपने रीडेबल टेक्स्ट को, जो टेक्स्ट आप आराम से रीड कर सकते हैं, रीडेबल टेक्स्ट को मैं कन्वर्ट कर देता हूँ नॉन रीडेबल टेक्स्ट में। तो मैंने आपसे कहा कि भाई हमारे पास इंक्रिप्शन जो टेक्निक होती है वो क्या होती है, इंक्रिप्शन टेक्निक वो टेक्निक है, वो तरीका है जिसमें हम अपने प्लेन टेक्स्ट को, रीडेबल टेक्स्ट को नॉन रीडेबल टेक्स्ट में बदल देते हैं। जिसमें हम क्या करते हैं, रीडेबल टेक्स्ट को नॉन रीडेबल टेक्स्ट में बदल देते हैं। तो हमारा जब डेटा जाता है यहाँ से यहाँ तक तो वो सिक्योर्ड फॉर्म में जाता है। और इसका एग्जाम्पल मैं आपको बताता हूँ, व्हाट्सएप में जब आप किसी से चैट नहीं करते हैं, आप चैट को गायब कर दीजिए, मतलब डिलीट कर दीजिए, फिर एक इतना बड़े बॉक्स में मैसेज आता है, this is the end to end encryption based, है ना। तो इंक्रिप्शन मतलब ये हो रहा है, अच्छा उसमें आगे भी लिखा रहता है कि no one can read your message, even WhatsApp can not, वो भी नहीं पढ़ पाए, ऐसा वो बोलते हैं। तो मैंने आपसे बोला एक ऐसी टेक्निक जिसमें आप रीडेबल टेक्स्ट को नॉन रीडेबल टेक्स्ट में बदलते हैं। प्रश्न ये आता है कि रीडेबल टेक्स्ट को अपन और कुछ कहते हैं क्या? तो मैंने आपसे बोला रीडेबल टेक्स्ट आपका एक और नाम से जाना जाता है जिसको अपन कहते हैं प्लेन टेक्स्ट, और नॉन रीडेबल टेक्स्ट एक और नाम से जाना जाता है जिसको अपन कहते हैं साइफर टेक्स्ट। तो एक क्वेश्चन है, क्वेश्चन नहीं स्टेटमेंट है, what is the encryption? Sir this is the process which converts plain text into cipher text अब जैसे ही भैया रिसीवर के पास ये डेटा पहुँचता है, निश्चित रूप से यहाँ से आपने इनक्रिप्ट किया, अमित सर को यहाँ से आपने इस फॉर्म में बदला और भेज दिया। अब भेजने के बाद इनको कैसे मिला, जो आपका सिंबॉलिक रूप था, इसको फिर से कन्वर्ट करते हैं अपन, तो फिर हमको मिल जाता है वापस से अमित। तो दोनों प्रोसेस साथ साथ चलती हैं, एक प्रोसेस है एनक्रिप्शन और सेकंड प्रोसेस है आपकी डिक्रिप्शन। एनक्रिप्शन वो प्रोसेस है जिसमें प्लेन टेक्स्ट को आप कन्वर्ट करते हैं साइफर टेक्स्ट में, और डिक्रिप्शन वो प्रोसेस है जिसमें आप साइफर टेक्स्ट को कन्वर्ट करते हैं वापस से प्लेन टेक्स्ट में। समझ आ रहा है? और आखिरी बात, ऐसे सॉफ्टवेयर जो किसी डेटा को इनक्रिप्ट करते हैं, इनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर कहलाते हैं। होमवर्क लिखिएगा, दो ऐसे सॉफ्टवेयर्स के नाम आप मुझे बताएँगे जो एनक्रिप्शन परफॉर्म करते हैं।
WhatsApp Telegram.
नहीं नहीं, एनक्रिप्शन परफॉर्म करते हैं, सपोर्ट नहीं। सपोर्ट तो सभी कर रहे हैं आजकल।
सर मतलब जो इंक्रिप्शन करते हैं।
जैसे आपको एनक्रिप्शन करना है, आपकी फ़ोटो है, आप चाहते हो मुझे वो फ़ोटो एनक्रिप्ट फॉर्म में भेजो, तो वो कौन सा सॉफ्टवेयर है जिससे मैं उस नॉन रीडेबल के नीचे साइफर, तो मुझे उस सॉफ्टवेयर का नाम चाहिए जिससे मैं आपकी फ़ोटो को इनक्रिप्ट कर सकूँ। आराम से जी
बेस सिक्सटी फोर के थ्रू भी कर सकते हैं। बेस सिक्सटी फोर के थ्रू भी कर सकते हैं।
बिल्कुल कर सकते। एक तो सर नहीं बता दिया, ठीक है, तो आप सर्च एक और एक आध और सर्च करिएगा,
और एक कोई सी अपन की यूज़ करके कर सकते हैं, जैसे अस्काई की वगैरह यूज़ करके बोले।
आस्की के यूज़ करके कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो आपको मैं बताऊं, वैसे आप जाएंगे प्ले स्टोर पे, उसमें आप आराम से सर्च करिए एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर, अथोराइज्ड कोई हो उसको डाउनलोड करिए, आपकी गैलरी के दो चार फ़ोटो लीजिए, उनको इनक्रिप्ट करके देखिए, मिल जाते हैं। और मैं आपको बता रहा हूँ, एनक्रिप्शन सॉफ्टवेयर का नाम आपसे पेपर में नहीं पूछा जाएगा, ठीक बात है। आपसे सिर्फ ये पूछा जाएगा या तो एनक्रिप्शन की डेफिनेशन जो क्या कह रही है, प्लेन टेक्स्ट को साइफर टेक्स्ट में बदलेंगे, ठीक है, या सीधा पूछ लेते हैं एनक्रिप्शन में प्लेन टेक्स्ट बदलता है, ऑप्शन होता है तो उसमें आपको आंसर लगाना होता है cipher text. Is it done to all? चलिए, तो भैया ये था। सेकंड आपका होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का एक और एग्जाम्पल, वो जिसका उसकी भी टेक्निक पूछी जाती है, उसका नाम लिख लीजिए कंप्रेशन सॉफ्टवेयर्स। नेक्स्ट है कंप्रेशन सॉफ्टवेयर्स। ये बुक के हैं, आप परीक्षा मंथन नामक बुक से इनको कंटेंट को देख सकते हैं, अथवा आप चार्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो with the help of the internet service you can download.
कंप्रेशन सॉफ्टवेयर। देखिए कंप्रेशन भी एक ऐसी टेक्निक है जिसमें आप अपने डेटा को क्या करते हैं, कंप्रेस कर लेते हैं। फ़ायदा ये है, जैसे मान लीजिए आपने देखा होगा कई बार आप किसी व्हाट्सएप पे बहुत बड़ा वीडियो शेयर कर रहे हैं तो वो नहीं होता है क्योंकि उसका साइज़ बड़ा होता है, है ना। तो कंप्रेशन का मतलब आप समझ लीजिए, कंप्रेशन का मतलब होता है किसी डेटा की क्वालिटी को रिड्यूस करना बिना उसके एक्चुअल डेटा में परिवर्तन किए बिना। एग्जाम्पल, मैंने ऐसा देखा है कि जैसे मैं यूट्यूब पर कोई सॉन्ग सुन रहा हूँ, जल्दी जल्दी तो नहीं हो रहा ना, नहीं ना, यूट्यूब पर मैं कोई सॉन्ग सुन रहा हूँ तो वो आता है, उसमें पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं होती, तो हम जाते हैं उसको 720 में कर देते हैं या 1024 में, तो उसकी पिक्चर क्वालिटी अच्छी हो जाती है। लेकिन जब हम उसको कन्वर्ट कर रहे होते हैं तो आपने ये भी ऑब्जर्व किया होगा, गाना प्ले है, चल रहा है, और जैसे ही आपने उसको 720 में कर, करा, आपने ऑप्शन, ऑप्शन पे अप्लाई किया, थोड़ी देर के लिए वो रुक जाता है, बिल्कुल माइन्यूट सेकंड्स के लिए, तो वापस वो क्या करता है, क्वालिटी इंक्रीज कर रहा होता है। और लेकिन अगर आप उसको, अम, 120 या जो भी उसका रिडक्शन पार्ट होता है उसमें भी आप गाने को सुनेंगे तब भी वो पूरा ही सुना सुनने को मिलेगा, और 720 1024 में सुनेंगे तब भी उतना ही सुनने को मिलेगा। तो डेटा की क्वालिटी में चेंज होता है, डेटा में कोई चेंजेस नहीं होता। दूसरा एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं तो जैसे मैं बोलता हूं कि रिलीजियस जो बुक्स होती हैं, रामायण जी है, महाभारत है, या कोई भी रिलीजियस लिटरेचर होता है, तो उनकी बुक इस साइज़ में भी आती हैं और इस साइज़ में भी आती हैं। जब वो इतने साइज़ में आती हैं उसमें भी वही कंटेंट होता है, इतने साइज़ में आती हैं उसमें भी वही कंटेंट होता है। डिफरेंस ये होता है जब वो बड़े साइज़ में होती है तो उनका फॉन्ट बड़ा होता है तो आपको दूर से दिख जाता है, और छोटी बुक में फॉन्ट छोटा होता है। तो रिडक्शन ऑफ द क्वालिटी हो रहा है, रिडक्शन ऑफ द डेटा नहीं होता है। और अंतिम बात यह है कि ऐसे सॉफ्टवेयर जो कि कंप्रेशन को परफॉर्म करते हैं उन्हें आप कंप्रेशन सॉफ्टवेयर्स कहते हैं। ढेर मिल जाते हैं प्ले स्टोर पे, जिनका नाम पेपर में नहीं पूछा जाता। ठीक बात है, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास। आगे एक और नाम लिख लीजिए एंटीवायरस, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर में एक और लिख लीजिए एंटीवायरस। तो आपसे एंटीवायरस ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव में पूछ लिया जाता है कि आप इसको किस कैटेगरी में रखेंगे, तब आपका आंसर हो जाता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर्स। ओके, चलिए अपन आगे चलते हैं जी।
तो वो एंटीवायरस बता रहा था।
एंटीवायरस <coughs> मैं आपको बताऊं, वो अदर सॉफ्टवेयर्स में चलें, अदर सॉफ्टवेयर्स में पहला नाम आप लिखेंगे फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर।
जी।
अदर सॉफ्टवेयर्स में अपन चार्ट में पहला नाम लिखते हैं फ्रीवेयर सॉफ्टवेयर।
ठीक है, तो ये वो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो आपको फ्री में अवेलेबल होते हैं, बस इतनी बात है, है ना। फ्री में जो मिल जाए वो फ्रीवेयर। दूसरे होते हैं, लिखिएगा, शेयरवेयर सॉफ्टवेयर। शेयरवेयर सॉफ्टवेयर। अब शेयरवेयर सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं? तो मैंने आपसे कहा, हमने एक दिन अमेज़ॉन प्राइम को डाउनलोड किया, उन्होंने कहा दस दिन तो हम दिखाएंगे, फिर आपसे अमाउंट चाहिए। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जो कुछ लिमिटेड टाइम तक आपको फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल होते हैं, लेकिन कुछ समय के पश्चात उनका आपको शुल्क देना होता है, you have to pay for the continue the service. ऐसे सॉफ्टवेयर्स आपके शेयरवेयर सॉफ्टवेयर्स में काउंट होते हैं। आप नाम भी लिख सकते हैं, that is Disney Hotstar या फिर आपका अमेजॉन प्राइम, जो जो भी ओ टी टी प्लेटफॉर्म्स हैं, they are just examples. और हमारे पास एक होता है लास्ट जिसको अपन कहते हैं सॉफ्टवेयर कैटेगरी में, वो होता है हमारे पास ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इससे दो क्वेश्चंस बनते हैं, हालांकि इसमें कुछ मैजिक नहीं है लेकिन फिर भी बनते हैं। लिंक चली गई। चलिए, तो मैंने आपसे कहा नेक्स्ट ऑप्शन आपके पास आता है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर, ठीक है। तो एक्चुअली में क्या होता है, जब भी कोई सॉफ्टवेयर्स बनते हैं, अपन आगे डिस्कस भी करेंगे, तो उनको बनाने के लिए हमको रिक्वायर्ड होती हैं जिनको अपन कहते हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है। तो मैंने आपको बोला कि जैसे मान लीजिए, अब अब अगर जैसे मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ, हम लोग कभी-कभी जैसे आपका फ़ोन है, है ना, तो फ़ोन में सपोज़ हम क्या इंसर्ट कर रहे होते हैं, पासवर्ड। अब मान लीजिए आपके मोबाइल फ़ोन का पासवर्ड है one two three four five six, ये हमारा पासवर्ड है। <clears throat> अब हमारे मोबाइल में ये कैसे किया गया होगा, हमारे फ़ोन के अंदर कैसे किया होगा, तो मैं आपको एक छोटा एग्जांपल बस बता रहा हूँ, I am not doing the programming here.
तो मैंने आपको बोला, जैसे <clears throat> मैं आपसे क्वेश्चन पूछता तो एक एक सिंटेक्स होता है इफ़, मैं ये कहता कि अगर पासवर्ड जो है वो आपका one two three four five six हो, तब आप अगर आपका password one two three four five six हो, then आप क्या कर देंगे, ओपन या फिर एक्सेस your mobile phone. और अगर पासवर्ड ये वाला नहीं है, अगर ऐसा नहीं है तो आप क्या बोल देंगे, that is invalid password. तो जनरली मोबाइल में ऐसे ही होता है, पासवर्ड आपने सही एंटर किया तो, तो एक्सेस मिलेगा, नहीं, नहीं किया है तो फिर वो बोलता है इनवैलिड पासवर्ड, ऐसे ही होता है। तो ये जो है ये मान लीजिए एक छोटा सा कोड है जो अपन प्रोग्रामिंग लैंग्वेज से कर रहे हैं। अब मैं आया, मुझे कोडिंग आती थी, आप में से किसी को आती थी, आपने यहाँ से चेंज कर दिया, इसमें कंडीशन ही बदल दी, आपने कहा पासवर्ड एनीथिंग, कुछ भी आप एंटर कर दें, ओपन हो जाएगा, समझ रहे हैं। तो मैं सिर्फ आपसे ये कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि आपके मोबाइल का हम तो नॉर्मल यूज़र हैं, तो हमको ये कोडिंग वोडिंग कभी हमने सीखी भी नहीं और ज़रूरत भी नहीं थी। तो मैंने आपको बोला अगर कोई कैंडिडेट <clears throat> नहीं नहीं मैं आपसे कह रहा हूँ ऐसे सॉफ्टवेयर जिनकी कोडिंग, जिनकी सोर्स कोड ये जो है वो आपका अवेलेबल हो जाए, ऐसे सॉफ्टवेयर्स आपके ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर्स कहलाते हैं। समझ आ रहा है? फ़ायदा नुकसान क्या है? जैसे मैंने आपको बोला आप एक काम करिएगा, आप कंप्यूटर पे जाइए, आपके पास जो घरों में कंप्यूटर्स हैं या लैपटॉप है, मैं एक सरल एग्जांपल से आपको बता रहा हूँ। तो मैंने ऐसा देखा है, मैं आपको बताऊँ कि हमारे कंप्यूटर में यहाँ पर एक स्टार्ट बटन होती है, होती है ना। हमने बहुत प्रयास प्रयास किया या नहीं भी किया, तो अब आप अगर ट्राई करना चाहें तो करिएगा। मैं इस आइकन को जो कि हमारा स्टार्ट बटन है, मैं उसको बिल्कुल सेंटर में रखना चाहता हूँ, तो मैं नहीं रख पाया, है ना, क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के जितने प्रोजेक्ट हैं या प्रोडक्ट हैं या सॉफ्टवेयर हैं वो ओपन सोर्स लगभग नहीं है, ठीक है। लेकिन अगर आप Linux software, Linux operating system को वहीं पर यूज़ करते हैं तो आप वहाँ पे ये देख रहे होते हैं कि उसका आप कलर भी बदल लेते हैं, उसके आप सेटिंग्स भी चेंज कर लेते हैं, उसके आप आइकन्स भी बदल लेते हैं। मैं तो आपसे कह रहा हूँ आप तो व्हाट्सएप के चैट को वार्तालाप करके बताइए, समझे मैंने क्या बोला? व्हाट्सएप में तीन सेक्शन है, चैट, स्टेटस और कॉल। आप चैट को वार्तालाप लिख के बताइए, स्टेटस को आपको जो मन करे लिख के बताइए, और कॉल को आप फ़ोन लिख के बताइए। आप नहीं कर सकते। व्हाट्सएप के आइकन का कलर भी मैं चेंज नहीं कर सकता, वो ग्रीन ही रहता है, वो चाहे वीवो में हो, चाहे ओप्पो में हो, चाहे रियलमी में हो, क्या फ़र्क पड़ता है, वो ग्रीन ही रहेगा। तो मैंने आपको बस ये बोला, लेकिन अगर उसकी कोडिंग मेरे पास अवेलेबल है तो मैं ग्रीन से उसको दूसरे कलर में चेंजेस कर सकता हूँ। तो ऐसे सॉफ्टवेयर जिनके कोड आपके पास अवेलेबल है वो सभी किस में कंसीडर हो जाएंगे, ओपन सोर्स में। सोर्स का मतलब कोड होता है। और ऐसे सॉफ्टवेयर जो आपकी कोडिंग जिसकी अवेलेबल नहीं है, आप उसको कस्टमाइज नहीं कर सकते, वो सभी क्लोज्ड सोर्स में आते हैं। तो close source is a by default category जो अपन नहीं डिस्कस करते हैं, लेकिन ओपन सोर्स ज़रूर करते हैं। यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें क्वेश्चन आता है कि लाइनक्स जो है <clears throat> वो कैसा सॉफ्टवेयर है।
तो लाइनक्स के दो एग्जाम्पल्स में आंसर आते हैं। पहला ऑपरेटिंग सिस्टम, पहला क्वेश्चन क्या बनता है, लाइनक्स क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है। दूसरा क्वेश्चन लाइनक्स क्या है, सिस्टम सॉफ्टवेयर है, क्योंकि वो ऑपरेटिंग सिस्टम है। तीसरा क्वेश्चन लाइनक्स कैसा ऑपरेटिंग सिस्टम है, तब आपको बताना पड़ता है ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम है। समझ में आया? तो इस तरीके से यहाँ से लाइनक्स के तीन क्वेश्चंस आपके बनते हैं। और यहाँ पर हमारे सॉफ्टवेयर की जो कैटेगरीज थी वो ऑलमोस्ट डन हो गई है, वो कंप्लीट तो कभी नहीं हो सकती। आप ऑब्जेक्टिव्स उसके लगाइए, उसमें अगर आपको किसी भी ऑब्जेक्टिव में कोई डाउट होता है सॉफ्टवेयर्स के पोर्शन में तो अपन उसको क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। समझ में आया बेटा? ऑनलाइन में जितने स्टूडेंट्स हैं आप सभी को क्लियर हुआ? चलिए <clears throat> अब एक डायग्राम और बनाते हैं, इसके बाद हेडिंग डालिएगा ब्लॉक डायग्राम, वहाँ से तीन चार क्वेश्चंस बनेंगे आपके। <laughs> जाना तो नहीं जल्दी, कितने एट ओ क्लॉक तक तो होती है ना क्लास। तो एक डायग्राम होता है जिसको अपन कहते हैं ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। देखिए अपन जो है उसके बाद आईटी की तरफ चलेंगे क्योंकि वहाँ से भी हमारे ज़्यादा क्वेश्चंस बन रहे हैं। Block diagram of a system, ये भी हमने कहीं ना कहीं एक आध बार देखा हुआ होता है।
चलिए आगे चलें, बन गया सभी का। तो मैं आपसे ये कह रहा था कि <clears throat> हमारे पास एक ब्लॉक डायग्राम है जिसको यहाँ पर अपन देखने की कोशिश करते हैं, और इस ब्लॉक डायग्राम में लगभग हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं जिनको हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं और देखने का प्रयास करते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ें आपके पास होती हैं। तो भैया जो सबसे इम्पोर्टेंट एडवांटेज है आपके कंप्यूटर का, उसे अपन क्या बोल रहे हैं, जो सबसे इम्पोर्टेंट है एक्चुअली सच में, और वो है स्टोरेज कैपेबिलिटी। <coughs> और स्टोरेज कैपेबिलिटी का मतलब है कि हमारे पास जो सिस्टम है उसमें हम डेटा को मैक्सिमम सेव कर सकते हैं। और आप यकीन करिए, डेटा स्टोर करने की कैपेबिलिटी तो इतनी ज़्यादा हो गई है कि आप लोगों के पास इस समय मैं आपको बताऊं बहुत अच्छे अच्छे फ़ोन्स होंगे जिसकी रोम वन ट्वेंटी एट जी बी तक होगी और एक्सपेंडेबल भी है, लेकिन उसके बाद भी जब कभी आप किसी सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करते हैं तो वो कहता है भैया पहले दो सॉफ्टवेयर रिमूव करो फिर हम इंस्टॉल होंगे। कहने का मतलब ये है कि वन ट्वेंटी एट जी बी का डेटा भी हमारे लिए कम पड़ रहा है, सीधी सी बात है ना। और फिर आप उसको कन्वर्ट कर दीजिए, वन ट्वेंटी एट जी बी का मल्टीप्लाई आप अपन जितने लोग बैठे हैं उनसे कर लीजिए, तो वन ट्वेंटी का मल्टीप्लाई वहाँ करेंगे तो उतने जी बी। और फिर मैं आपसे कह रहा हूँ आपका डेटा उतना सफिशिएंट नहीं है तो आप बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर डेटा स्टोर करके रखते हैं। जैसे फेसबुक अगर अकाउंट अगर आपका है तो फेसबुक पर जो भी आपने अपलोड किया है वो स्टोर है, लेकिन आपके फ़ोन में नहीं है, तो अपन उसके लिए क्लाउड पढ़ेंगे आगे। दूसरा, इंस्टाग्राम पर आपने जितनी रील्स अपलोड की हैं वो आपके फ़ोन में नहीं है, लेकिन वो अवेलेबल है। आपके मेल्स पर, गूगल ड्राइव पर जो डेटा सेव है वो डेटा वर्चुअली कहीं ना कहीं सेव रहता है। तो हमें इतने स्पेस की रिक्वायरमेंट है। फिलहाल चार्ल्स बेबेज जी ने हमको एक अपॉर्चुनिटी दी थी और उस अपॉर्चुनिटी के अकॉर्डिंग उन्होंने हमको स्टोरेज कैपेबिलिटी दी है। तो इस डायग्राम से आपके तीन टॉपिक फिनिश होंगे।
पहला, सारी वो इनपुट डिवाइसेस आपको पढ़नी पड़ेंगी जिन इनपुट डिवाइसेस की हेल्प से आप किसी प्रोसेसर या कंप्यूटर को इनपुट देते हैं। क्योंकि कंप्यूटर की पहली जो शर्त है वो ये है कि अगर आप मुझे इनपुट देना चाहते हैं तो मेरी कंडीशन ये है कि मैं आपको बताऊंगा कि कौन-कौन सी इनपुट डिवाइसेस का आप यूज़ करेंगे और जिस प्रकार का इनपुट आप देना चाहेंगे उस प्रकार की इनपुट डिवाइसेस आपको यूज़ करनी पड़ेंगी। जैसे अगर आप टाइप करना चाहते हैं तो टाइपिंग इनपुट डिवाइस, अगर आप क्लिक करना चाहते हैं, ओपन करना चाहते हैं, सिलेक्ट करना चाहते हैं तो पॉइंटिंग इनपुट डिवाइसेस आपको यूज़ करनी पड़ेंगी। These are the categories. Then उसके बाद नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक शर्त हमने कंप्यूटर की मानी थी कि भैया जैसे ही तुमको इनपुट डिवाइसेस चाहिए वैसे हम आपको देंगे। फिर हमने उससे अपनी पहली अगली बात मनवाई और हमने उससे कहा कि देखो इनपुट डिवाइसेस आपकी रहेंगी लेकिन कंट्रोल हमारा रहेगा, तो अपन इस प्रोसेसर में कंट्रोल यूनिट को डिस्कस करेंगे। और उसकी जब हम ये जब हम जब वो हमारी ये बात मान जाएगा कि भाई कंट्रोल यूनिट आपका रहेगा, तो फिर वो एक शर्त रखेगा, वो ये रखेगा कि जिस प्रकार का आउटपुट होगा मुझे उस प्रकार की आउटपुट डिवाइसेस की रिक्वायरमेंट होगी। अगर आपको गाना सुनना है तो आप स्पीकर ले आइएगा, और अगर आपको स्क्रीन पर कुछ आउटपुट देखना है तो आप मॉनिटर को लेकर आइएगा। समझ आ रहे हैं? तो यहाँ पर हम तीन कैटेगरीज को डिस्कस करेंगे। First one is input device, second one is memories plus A L U plus C U and उसके बाद हमारे आउटपुट्स। तो पहला आप हेडिंग डालेंगे अपनी कॉपी में इस डायग्राम के बाद, that is memory. First आप <coughs> हेडिंग डालेंगे मेमोरी, और मेमोरी जो है वो आपकी कुछ भी नहीं होती है, मैं आपको बताऊं, memory just a location. Memory केवल एक ऐसा स्पेस होता है जहां पर आप अपने डेटा को स्टोर कर रहे होते हैं। मेमोरी केवल एक ऐसा स्पेस होता है जहां पर आप अपने डेटा को स्टोर कर रहे होते हैं और कुछ भी विशेष नहीं होता है। जहां पर आप अपने वीडियोस, इमेज, ऑडियोज या कुछ भी आप डॉक्यूमेंट सेव कर रहे हैं वो आपकी मेमोरीज होती हैं। समझ में आया? क्लियर है ना? मेमोरी मतलब क्या?
जिसमें डाटा को स्टोर
जिसमें आप अपने डेटा को स्टोर कर रहे हैं। मेमोरी जो है वो आपके पास टू टाइप्स की होती हैं। तो मैंने आपको बोला this was the definition जो अपन ने अंडरस्टैंड करी है, that is memory. Memory हमारे पास टू टाइप्स की होती हैं। फर्स्ट जो टाइप ऑफ मेमोरी होता है उसको अपन कहते हैं primary memory. First one is primary memory, और सेक जो मेमोरी होती है उसको अपन क्या कह रहे हैं, that is secondary memory, right. तो primary memory and secondary memory. अगर मैं इसको क्लासीफाई करूंगा तो जैसे आपने सिस्टम सॉफ्टवेयर और एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर को अंडरस्टैंड किया, वैसे ही आप प्राइमरी और सेकेंडरी को भी अंडरस्टैंड करेंगे। प्राइमरी का मतलब होता है ऐसी मेमोरीज जिनके बिना आपका कंप्यूटर या मोबाइल चलने वाला नहीं है, समझ रहे हैं? क्योंकि ऑपरेटिंग सिस्टम खुद एक सॉफ्टवेयर है, और जब आप नया कंप्यूटर लाते हैं तो वो सॉफ्टवेयर उसमें इनबिल्ट होता है। जो सॉफ्टवेयर इनबिल्ट हो रहा है वो स्पेस माँगता है और स्पेस आपका रिक्वायर्ड होना चाहिए। तो इसीलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कुछ मेमोरीज ऐसी होती हैं जिनका आपके कंप्यूटर या मोबाइल में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और ऐसी मेमोरीज़ को हम कंसीडर करेंगे प्राइमरी मेमोरीज़ के अंदर। और सेकंड इंपॉर्टेंट बात यह है कि कुछ मेमोरीज़ ऐसी भी होती हैं जिनको आप ज़रूरत पड़ने पर यूटिलाइजेशन करते हैं, जैसे आपके मोबाइल में लगने वाला SD card. SD card क्या होता है, आपके फ़ोन में अगर कार्ड नहीं है तो मैक्सिमम क्या होगा, आप गाना नहीं सुन पाएँगे, लेकिन फ़ोन तो लगा सकते हैं। लेकिन अगर आपको ज़्यादा डेटा चाहिए, आपको एक्स्ट्रा डेटा चाहिए, तब आप एसडी कार्ड का फ़ोन अपने यूज़ अपने मोबाइल में करते हैं। इसके अलावा अगर आपको कोई एक्सटर्नल डेटा चाहिए तो आप पेन ड्राइव का यूज़ कर सकते हैं। तो ये वो डिवाइसेज होती हैं जो हो तो भी कंप्यूटर में कोई दिक्कत नहीं, नहीं हो तो भी कंप्यूटर को कोई समस्या नहीं होने वाली है। तो ये ज़रूरत पड़ने पर हम यूज़ कर लेते हैं। प्राइमरी मेमोरीज वो मेमोरीज होती हैं जिनके बिना बेसिकली हमारा कंप्यूटर चलने वाला नहीं है, ठीक है। तो इसके अंदर अपन छोटा सा और क्लासिफिकेशन करते हैं। तो प्राइमरी मेमोरीज के अंदर मैं आपको बताऊं, आप बढ़िया से डिस्कस करेंगे एक जिसको अपन कहते हैं रैम, एक आप डिस्कस करेंगे रैम के बाद रोम, उसके बाद आप डिस्कस करेंगे कैश मेमोरी, उसके बाद आप डिस्कस करेंगे that is register memory, ठीक है, या रजिस्टर। <coughs> सेकेंडरी मेमोरी में भी हम क्लासिफिकेशंस करते हैं, तो दो टाइप के क्लासिफिकेशंस आपके पास होते हैं मैडम सर, मैं आपको बताऊं, that is internal और एक होता है आपके पास कौन सा, that is external. तो जो इंटरनल होता है उसमें होता है, एक्सटर्नल में होता है। तो इंटरनल में आप एग्जांपल लिखते हैं आपका फ्लॉपी डिस्क पहले हुआ करता था, अब ज़्यादा यूज़ नहीं होता है। Then उसके बाद नेक्स्ट एग्जांपल आप देख रहे होते हैं जिसको अपन कहते हैं हार्ड डिस्क। तो यहाँ पर मैं यहाँ पर लिखने की कोशिश करता हूँ। और एक्सटर्नल में आप बात करें तो एक एग्जाम्पल आप आराम से लिख सकते हैं, that is pen drive. और पेन ड्राइव के साथ साथ आपकी होती हैं सीडी, सीडी के साथ साथ आप पढ़ सकते हैं डीवीडीज, और भी बहुत सारी होती हैं आपकी, ब्लू ब्लू डिस्क होता है, है ना, ये सब। तो प्लीज़ क्या आप मुझे बता पाएंगे आज के टॉपिक में किसी को कोई समस्या? That was very basic, है ना।
सर जो कुकीज़ रहती है वो किसमें आएगा अपना?
मेमोरीज में देखिए वो एक्चुअली में क्या होता है, जैसे कुकीज़ और जो सेशंस होते हैं वो अपने कैश में कंसीडर होते हैं, जी, क्योंकि वो डेटा हमारा टेम्पररीली स्टोर करते हैं। जब आप अपनी कैश को इरेज कर देते हैं तो सारा जो भी आपका पासवर्ड स्टोर है या जो आपने सर्च किया है वो सारा डेटा इरेज हो जाता है, तो वो कैश में कंसिडर होता है। और कैश को अपन डिस्कस करेंगे तो एक पेपर में क्वेश्चन बनता है कि फास्टेस्ट मेमोरी भी कही जाती है, तो वो इसीलिए होती है क्योंकि जो भी आप सर्च कर रहे हैं तो जब भी अपन कुछ ऐसा कंटेंट या वेबसाइट सर्च करते हैं तो एक मैसेज आता है कि आप इसको सेव कर लीजिए, आप कर लेते हैं, तो वो इसलिए सेव करा जाता है। कैश मेमोरी का यूटिलाइजेशन सिर्फ इतना है कि वो आपकी स्पीड बढ़ाता है, और स्पीड वो कैसे बढ़ा रहा है, जो आप ज़्यादा बार सर्च कर रहे हैं उसको वो स्ट्राइक करता है कि ये यूज़र सबसे ज़्यादा ये यूज़ कर रहा है, तो फिर उसकी फ्रिक्वेंसी कारण वो अपन को जल्दी देखने लगता है। लेकिन वास्तविकता ये है कि सबसे फास्टेस्ट मेमोरी आपकी रजिस्टर होती है, पेपर में कैश ही लगाना है, लेकिन अगर कैश के साथ रजिस्टर आ जाए तो रजिस्टर ही लगाना है, क्योंकि आप जब उसका मैप सर्च करते हैं तो सबसे जो एक्सेस टाइम सबसे जो डिक्रीजिंग ऑर्डर में होता है, तो सबसे जो कम टाइम होता है, या आप कह लीजिए कि bad performance in the access time, वो रोम का होता है, जबकि डेटा वो ज़्यादा सेव करती है। ROM is the main source. Second number पे आपकी रैम आती है, थर्ड नंबर पे आपकी कैश आती है, फोर्थ नंबर पे आपका रजिस्टर आता है। ठीक है, तो फास्टेस्ट अपन वो मानते हैं। तो आज हमने इतना डिस्कस किया, कल के सेशन में इसको कंटिन्यू करेंगे, आगे बढ़ाएंगे। आपसे बस इतनी सी रिक्वेस्ट है, जो टॉपिक हुआ है उसके एमसीक्यूज लगा लीजिएगा, अगर उनमें डाउट आता है तो पूछ लीजिएगा। ठीक है, thank you so much all, then we will meet tomorrow.